जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel E-Learning With Durgesh में। आज हम लोग E-Learning With Durgesh पर सीटेट प्राइमरी के तीन महत्वपूर्ण विषयों के शिक्षण को पढ़ेंगे, जहां पर पर्यावरण शिक्षण, हिंदी शिक्षण और गणित शिक्षण, इन तीन महत्वपूर्ण जो शिक्षण है, क्योंकि यहाँ से प्राय आपके परीक्षा में प्रश्न आते हैं और उस परीक्षा के प्रश्न को तैयार करने के लिए हम आपके लिए इन तीन विषयों के शिक्षण लेकर आए हैं, जिसमें हम इन सभी प्रश्नों की विस्तृत व्याख्या करेंगे, क्योंकि प्रश्न के उत्तर से ज़्यादा आपको व्याख्या मायने रखती है। प्रश्न तो बहुत सारे जगह मिल जाएगा, किताबों में मिल जाएगा, बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, लेकिन जब परीक्षा हॉल में जाते हैं तो हमें सीटेट में जो सबसे बड़ी कमी निकल कर आती है, जो कमी दिखाई देती है, हमें लगता है चार के चारों विकल्प आपस में सही हैं, लेकिन उसमें से हमें सबसे सही विकल्प के तक पहुँचने के लिए, सबसे सही विकल्प तक जाने के लिए सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि हमें विकल्पों का चयन करना। उस समय जो चीज़ें हम लोग मेहनत से पढ़ते हैं उसी के आधार पर जो व्याख्या होती है वही हम आपको व्याख्या करा के उसी के आधार पर आप प्रश्न का सही विकल्प चयन कर पाते हैं। इसके लिए मैं जब भी आपको पढ़ाऊंगा तो NCERT, जी हाँ, पूरी तरह से मैं NCERT के डेटा का, NCERT के शब्दों का ही प्रयोग करूंगा। तो जो साथी NCERT की सीरीज पढ़ रहे होंगे, जिन्होंने NCERT की तैयारी की होगी, वह ऐसे प्रश्नों को आसानी से कर लेंगे, आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, तो बिना देरी किए मैं आगे बढ़ रहा हूं एक एक प्रश्न की तरफ। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा क्योंकि मैं आपको व्याख्या के लिए पढ़ाऊंगा। अगर आप सिलेक्शन के लिए पढ़ना चाहते हैं तभी वीडियो को अंत तक देखिएगा, वरना अगर आप सिलेक्शन या बेहतर स्कोर नहीं चाहते थे वीडियो आपके काम का नहीं है, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा होगा और आपके लिए महत्वपूर्ण भी होगा। हम आगे बढ़ रहे हैं एक एक प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पे दिख रहा है। जी हाँ, ये E-Learning With Durgesh की है, क्लासेज है। प्रश्न है, कक्षा पाँच का समीर अक्सर समय पर पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका के पास दत्त कार्य जमा नहीं करता, फिर इससे निपटने का सर्वोत्तम सुधारात्मक उपाय हो सकता है। जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके दिए गए प्रश्न का सही जवाब दें। तो जो साथी लाइव हैं सभी लोग प्रश्न का जवाब दें, गलत होगा कोई बात नहीं, हम आपको तब तक बताएंगे जब तक आप प्रश्न के कॉन्सेप्ट आपके क्लियर ना होने पाए। सभी लोग फटाफट कमेंट करें कि आपको प्रश्न का जवाब देना चाहिए, चाहे बेशक वो गलत हो जाए। अगर गलत है तब भी आपको बताना है, क्यों? क्योंकि गलतियों से ही हम लगातार सीखते हैं। देखिए यहाँ पे इस प्रश्न का उत्तर जो है मैं इसकी व्याख्या करने जा रहा हूं। व्याख्या में हम लोग आराम से पढ़ेंगे। इस बात के विषय में प्रधानाचार्य सूचित करेंगे जी नहीं। देखिए बच्चा कोई भी गलती करता है, बच्चा काम करता है, बच्चा नहीं करता है, पढ़ता है नहीं पढ़ता है, या आपकी कक्षा में शरारत करता है, हमें उसकी शिकायत न प्रधानाचार्य से नहीं करनी है। हमें उसे दंड देने के बारे में किसी प्रकार का नहीं सोचना है, चाहे वो दंड सकारात्मक हो चाहे वो दंड नकारात्मक हो। इसलिए यहाँ पर यह प्रश्न का विकल्प गलत हुआ। फिर उसे खेल कूद कि कक्षा में जाने से रोकना, ये भी नहीं करना। मैंने आपको ऊपर बताया कि आपको ये क्या कहते हैं, ये एनसीएफ 2005 है, ये NCERT का अगर आपने पेड क्लास में आ, आपने नोट्स लिया होगा या तो आपने पेड क्लास में पढ़ा होगा तो एनसीएफ 2005 में इसका साफ साफ जिक्र किया गया है। फिर अनियमितता के कारण पता करना, समीर को परामर्श देना, उसकी अनियमितता के बारे में अभिभावकों के लिए एक नोट लिखना। देखिए उसे डांट खिलाना, उसे मारना, ये तो नहीं होगा ना, यहाँ पे ये गलत। अब यहाँ पर दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा, सी, माने उसके बेचारे के बारे में जानना, वो क्यों नहीं कर पा रहा है, आखिर वो दत्त कार्य जो उसको दिया जा रहा है आखिर ऐसा क्यों नहीं करता। उसके लिए समीर की जो अनियमितता है उसको पता लगाइए, फिर उसके सुधार करिए। उसे लिख नहीं पाता, कॉपी नहीं है, कलम नहीं है, समझ में नहीं आता, उसकी भाषा नहीं समझ में आती है, वो पढ़ नहीं पाता, घर में कोई दबाव है, मतलब हमें उसके स्वास्थ्य के बारे में, घरेलू अन्य सभी के बारे में उसके अनियमितता का पता लगाना है, न कि शिकायत करना है। एक बात याद रखिएगा, जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं मेरी बात को गौर से सुनिएगा। देखिए जो मैं पढ़ा रहा हूं ये जरूरी नहीं है यहां से प्रश्न हूबहू आए, लेकिन इस बात की 110% गारंटी है कि जो मैं व्याख्या कर दूंगा, अगर यह व्याख्या आपके दिमाग में बैठी रहेगी तो सीटेट के पर्यावरण में 30 में 28 आप जरूर करके आएंगे। इस बात की मेरी गारंटी। अगर ऐसा ना हो इस चैनल को छोड़कर आप चले जाइएगा। मैं 100% गारंटी के साथ इस बात की व्याख्या करता हूं कि प्रश्न इसके बाहर नहीं आएंगे। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा और मेरी बात आपको सुनाई भी दे रही होगी। यहाँ पे प्रश्न है, सभी लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किया, जिन्होंने पहला काम लाइक कर ले और लाइक करने के बाद वीडियो को सभी साथी को शेयर कर दे। देखिए आपको पैसे नहीं लगेंगे, लेकिन मेरे जो चीजें वो लोगों तक पहुंच जाएंगी। यहाँ पर कह रहा है यह पढ़ाते समय कि कुछ समय के लिए खाद्य पदार्थ जो होते हैं, खाने वाले पदार्थ को कैसे ताज़ा रखा जाए, माने जो हम लोग खाद्य पदार्थ जो खाते हैं उसे कुछ समय के लिए ताज़ा रखा जाए। राधा अपनी कक्षा में निम्नलिखित अनेक तरीके तकनीकी की परिगणना करती है। आइए देखते हैं राधा कौन-कौन तकनीकी करती है। पहले वो कहती है कि उसे कटोरी में रखती है, कटोरी को खुले बर्तन में रख देती है जिससे ठंडा पानी है। पहले क्या करती है, उसे कटोरी में रखती है, कटोरी को खुले बर्तन में रख देती है जिसमें ठंडा पानी है, जैसे प्राय हम लोग कोई वस्तु जल्दी में ठंडा करने के लिए रखते हैं। उसे गीले कपड़े में लपेट देती है, उसे धूप में खुला छोड़ देती है, फैला देती है, उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काटती है और अंधेरे में रख देती है। अब यहाँ पर है कि उपरोक्त बी, बी का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, यहाँ पर जो प्रश्न दिया गया है वो बी का मतलब इसको कह रहा है कि जो बी उससे गीले कपड़े में लपेट, माने किस चीज को, कौन से खाद्य पदार्थ को या कौन सा खाद्य पदार्थ है जिससे अगर हम गीले कपड़े में लपेट दे तो उसकी जो आ, मुरझाने का समय, जो उसका कार्यकाल एक तरह से कहें, जो उसकी आयु है वो थोड़ी सी बढ़ जाए। तो बताइए सभी लोग कमेंट करके वो क्या है। देखिए प्रश्न को समझना बड़ी बात है। अब आप लोग कहेंगे सर इस तरह के प्रश्न अगर परीक्षा में आएंगे तो आप कैसे करेंगे? बहुत ही आसान करेंगे। हमें पहले क्या समझना है, सीटेट की भाषा समझना है, सीटेट के प्रश्न का तरीका समझना है, उसके बाद स्कोर करना है। तो यकीनन आप ऐसे प्रश्न को आसानी से कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि पका हुआ चावल, अगर चावल को कपड़े में लपेट देंगे तो ठंडा हो जाएगा और जल्दी से खराब हो जाएगा। प्याज और लहसुन, प्याज और लहसुन को अगर हम कपड़े में लपेटेंगे तो खराब हो जाएगा। काजू की बर्फी, भैया काजू की बर्फी जो लोग पास है फटाफट काजू कतरी भेज दें, काजू की बर्फी को लपेटेंगे गीला हो जाएगा। माने धनिया, जो हरा धनिया होता है, इस धनिया को अगर हम गीले कपड़े में रख देंगे, जैसे अगर आप रात को सब्जी लाते हैं और गीले कपड़े में धनिया को रख देंगे तो सुबह तक आसानी से चल पाएगा। मतलब यहाँ पर जो दिया गया प्रश्न है उन सभी का उत्तर तीसरा अर्थात सी राइट आंसर है। जितने लोगों ने दिए गए प्रश्न का उत्तर सी बताया है उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही है। ये क्लास आपके यूट्यूब चैनल पर सात बजे लाइव चलती है। प्रतिदिन तीन विषयों की शिक्षण पढ़ने के लिए, पर्यावरण, हिंदी, गणित शिक्षण पढ़ने के लिए आप टाइम से लाइव आ जा करिए, जिसकी सूचना आपको टेलीग्राम पे मिलती है। यह क्लास जौनपुर जनपद के से प्रारंभ चलाई जाती है और ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए यहाँ पर एक नंबर दिया गया है जो शायद भविष्य में आपको काम आए। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके लिए शायद सरल है और महत्वपूर्ण भी है और मैं उम्मीद करता हूँ आप इसे देख भी पा रहे होंगे। यहाँ पर कह रहा है आ, कि कक्षा पांच के विद्यार्थियों को घर्षण, घर्षण तो आप जानते हैं, मैं भी आगे इसको बताता हूं, ठीक है। घर्षण प्रकरण माने एक पाठ को पढ़ाते समय शिक्षिका, शिक्षिका कोई भी हो सकती है, जैसे सोनी मोनी कोई भी हो सकता है, जितने लोग लाइव देख रहे हैं इसमें से कोई भी हो सकता है, ठीक है। प्रकरण पढ़ाते समय शिक्षिका यह समझाने के लिए अनेक उदाहरण देती हैं कि घर्षण हमारे लिए कई तरह से उपयोगी हैं। उनके द्वारा दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण गलत है। मान लीजिए आप एक शिक्षिका हैं, जैसे जो लोग भी लाइव देख रहे हैं कोई भी लाइव हो, अगर आप लोग हाँ बीपी जैसे बीपी जी हैं, यही आ, आ, बच्चों को पढ़ा के शिक्षिका की बात हो रही, कोई शिक्षिका हो, जैसे आप सोनी जी हैं, मान लीजिए आप सोनी जी हैं और वो बच्चों को घर्षण पढ़ा रही हैं, इन्होंने चार प्रकार के एग्जाम्पल दिया है घर्षण को समझाने के लिए। अब इसमें से कौन सा गलत है, कौन सा गलत है यही आपको बताना है। माने तीन सही है और एक गलत है, वही आप लोग को फटाफट कमेंट करना है और कमेंट करके दिए गए प्रश्न का सही जवाब देना है। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करें। यार आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं, फेसबुक पे डाल दीजिए, अपने फेसबुक के व्हाट्सएप व्हाट्सएप पे स्टेटस पर, ग्रुप में, अपने फेसबुक ग्रुप में जितना हो सके लोगों तक तो पहुंचाइए, इतनी कृपा आप करिए, यकीनन आप सीटेट अच्छे अंकों से क्वालिफाई होंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैं आप बताता हूँ, ब्रेक लग, यहाँ पे एक मैं प्रश्न को बता रहा हूँ। पेन की जो नोक होती है वो पेपर के बीच होने वाले घर्षण के कारण हम लिख पाते हैं। अगर प्लेन पेपर पूरा हो, अगर उस पर लिखना चाहे तो पेन हमारा नहीं लिख पाएगा। उसमें जो पेन में निब में कहते हैं हम लोग छर्रा लगा होता है, वो घर्षण बल के कारण ही हम क्या करते हैं, लिख पाते हैं। माने उन्होंने सही उदाहरण दिया। हम जो जूता और जमीन के बीच होने वाला घर्षण के कारण चल पाते हैं। अगर जूता या चप्पल हमारा प्लेन हो जाए, उसमें डिजाइन खत्म हो जाए तो घर्षण बल नहीं लगेगा, हम स्लिप कर कर गिर जाएंगे। माने ये भी उदाहरण उन्होंने सही दिया। फिर आगे देखेंगे, ब्रेक लगाने पर वहां रुक जाता है। जब हम ब्रेक लगाते हैं तो जो गाड़ी के टायर होते हैं, साइकिल टायर रुक जाते हैं, लेकिन जब साइकिल के टायर घिस जाते हैं हम लेके किसी के साथ भिड़ जाते हैं, मतलब ये भी सही है। लेकिन कह रहा ऊर्ध्वाधर रूप से फेंकी गई वस्तु के घर्षण कारण हमारे पास वापस आती है, यह गुरुत्वाकर्षण है। ये क्या है, ये उन्होंने किसका उदाहरण दिया, गुरुत्वाकर्षण, ये गुरुत्वाकर्षण के कारण दिया। तो भैया यहाँ पर जिन्होंने ये उदाहरण दिया था उनके उदाहरण क्या थे, यहाँ पर एग्जाम्पल जो थे वो क्या थे, गलत थे। इसलिए दिए गए प्रश्न का जो सही उत्तर है वो सी इसका राइट आंसर है। जितने लोगों का सी बताया था, उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही है। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, उन लोग जितने लोगों ने लाइक शेयर किया है, भगवान करे पहली बार में केवल सीटेट ही ना क्वालिफाई करे, बल्कि इन अध्यापक पात्रता परीक्षा भी उत्तीर्ण करने के बाद जल्दी से अपने पद की तरफ पहुंचे। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। मैं थोड़ा सा अगर आप शेयर करेंगे संख्या अच्छी होगी तो मैं अच्छे से समझा रहा हूँ, मैं काफ़ी लंबा पढ़ाऊंगा, वरना फिर हम भी आप ही लोग की तरह करेंगे। जब आप लोग को शेयर करने में, लाइक करने में पैसा लगता है तो। पानी के साथ प्रयोग करते हुए ज्योति यह देखती है कि स्टील की खाली कटोरी पानी पर तैरती है। स्टील की जो खाली कटोरी है वो पानी पर तैरती है, लेकिन लोहे की एक छोटी सी कील डूब जाती है। ये कक्षा पाँच के NCERT में कहाँ पर है? ये NCERT कक्षा पाँच में है और हमारे नोट्स में भी है ये, ठीक है। इस तथ्य द्वारा व्याख्यात क्या किया, मतलब इस तथ्य के द्वारा क्या व्याख्या की जा सकती है? सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके दिए गए प्रश्नों का सही जवाब देंगे, ठीक है, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, ठीक, खेत में नहीं। अगर किसी ने कहा अगर एक टोकरी में सौ आम रखे गए हैं, अगर उसमें से अस्सी आम सही हैं बाकी खराब हैं, तो बाकी कितने हुए? बीस। तो किसी ने सवाल पूछा कि जो लोगों ने नहीं शेयर किया तो उनके लिए हमने कुछ कहा नहीं, आप समझदार हैं, क्योंकि आपके लिए हम इतनी मेहनत कर रहे हैं और आपको मेहनत करने में समय लगे। देखिए आइए इस बात पर हम लोग देखते हैं। देखिए लौह पानी की तुलना में भारी और स्टील पानी की तुलना में हल्का होता है। देखिए ये यहाँ पर थियरी, देखिए एक आर्किमिडीज, वैसे यहाँ पे सिद्धांत आपको नहीं बताना है, लेकिन वैसे मैं सिद्धांत बता दे रहा हूँ आपको। जैसे आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या था, जब किसी भी वस्तु को किसी भी जल में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबोया जाता है तो वस्तु द्वारा जो हटाया गया जल होता है उसका भार और वस्तु का भार यदि बराबर है तो वस्तु क्या होगी, बीच, वस्तु क्या होगी, बराबर है तो वस्तु बीच में तैरेगी, ठीक। अगर उसके द्वारा हटाए गए जल के भार से कम है तो वस्तु ऊपर तैरेगी, कहाँ तैरेगी, ऊपर, लेकिन भारी है तो डूब जाएगी, क्या होगी, डूब जाएगी। अब यहाँ पर सेम कील और स्टील के साथ हो रहा है, मतलब यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर लगने वाला जो बल है यह गलत है, क्योंकि यहाँ पर देखिए स्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज्यादा, जबकि लोहे कील पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में कम है। इसलिए दिए गए प्रश्न का सबसे जो उपयुक्त विकल्प होगा क्या होगा, सभी लोग फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके जवाब दें। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। देखिए यहां पर कुछ लोग सी कह रहे हैं, ठीक, यहां पर आप लोगों ने उल्टा बताया है, सी नहीं होकर इसका जवाब बी होगा। मेरी बात को गौर से समझिए, यहां पर बी होगा। लोहे की लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज्यादा है। मैंने कहा जब कोई वस्तु किसी जल में पूर्ण आंशिक रूप से डुबोई जाती है, उसके द्वारा हटाया गया जल के भार से यदि ज्यादा है तो डूब जाएगी। तो डूबने की बात कौन, बी कह रहा है, ठीक, और जब हल्की है तो तैरेगी। मतलब जितने लोगों ने बी बताया था उनके जवाब सही हैं, बाकी लोग के जवाब गलत है। यहाँ पे सी वाले गलत हैं भैया, गलती को स्वीकारिए, लेकिन परीक्षा में गलती मत करिएगा। यह NCERT में है, NCERT क्लास सिक्स में भी है, NCERT क्लास फाइव में भी है।
ठीक है, तो दोनों चीजें आप लोग समझते रहिएगा, क्योंकि आप लोग को अगर सिलेक्शन लेना है तो चीजों को स्पष्ट करना पड़ेगा। कुछ लोग कहते हैं सर कि क्लास की वीडियो काफी लंबी होती है, इसलिए हम लोग लाइक नहीं करते, इसलिए हम लोग शेयर नहीं करते। भैया आपकी जिम्मेदारी, मेरा काम मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, मैं अपना काम ईमानदारी से कर रहा हूं, क्योंकि इसलिए मैं लगातार बेहतर करता हूं, ईमानदारी से करता हूं, सफलता के पथ पर आगे बढ़ रहा हूं। आप भी अपना काम ईमानदारी से करें। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, अच्छा एक काम करते हैं, एक मिनट रुकिएगा थोड़ा सा, आ, एक बार मैं दोबारा समझा दे रहा हूं, मैं दोबारा समझा दे रहा हूं, एक बार मैं दोबारा समझा दे रहा हूं। देखिए, अगर यहाँ पे कोई बर्तन है, जैसे यहाँ पे कोई बर्तन है, इस बर्तन में हम पानी रख देते हैं। मैं आर्किमिडीज का सिद्धांत एक बार पढ़ा दे रहा हूं, मैं देख रहा हूं सकता है विकल्प मैंने गलत तो नहीं बताया, मैं एक बार देख ले रहा हूं। देखिए, जब इस आ, आ, में कोई भी वस्तु, किसी भी द्रव में कोई भी वस्तु पूर्ण या आंशिक रूप से डुबोई जाती है, उसके द्वारा हटाए गए जल का भार यदि वस्तु के भार से, उसके द्वारा हटाए गए भार यदि वस्तु के भार के बराबर है तो वस्तु बीच में तैरेगी, यह बात तो आप जान लीजिएगा। लेकिन यदि उसके द्वारा हटाए गए जल का भार वस्तु के भार से हल्का है तो वो क्या होगी, वो तैरेगी। अब लोहे का कील द्वारा हटाया जाता है तो उसका अधिक होता है, लोहा डूब जाता है। आइए देखिए कहा, स्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज्यादा है। स्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसकी भार की जो तुलना में तुलना में ज्यादा है, जबकि लोहे के कील पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में कम। मैंने उसके भार की बात कर रहा है, लेकिन यह बल नहीं, मैंने क्या कहा हटाए द्वारा, यहाँ पे उपलावन बल की भी बात हो रही है। ठीक है, उपलावन बल की भी बात हो रही है। इसलिए यहां पर दिए गए जो तथ्य है वो ये कह रहा है कि कील पर लगने वाला बल, कील पर लगने वाला बल उसकी भार की तुलना में कम है, जिसकी वजह से कील क्या होता है, पानी में डूब जाता है। ठीक, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, बी होगा। एक बार आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा इन दोनों में अंतर क्या है। यहां पर वस्तु द्वारा हटाए गए जल की भार है और यहां पे बल शब्द का प्रयोग किया है, यहां पर फोर्स शब्द का प्रयोग किया है। ठीक, इसलिए एक बार आप लोग और भी देख लीजिएगा, बी और सी में कंफ्यूजन आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक, बल और हटाया गया द्रव का भार, ये दोनों चीजें अलग अलग होती हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तुलना में। अगला प्रश्न आपके बीच है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा कि वायु प्रकरण, वायु प्रदूषण है, एयर पोल्यूशन प्रकरण को पढ़ाने के लिए चार अलग अलग विज्ञान शिक्षक चार तरह की शिक्षण पद्धति का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से सबसे बेहतर पद्धति कौन है? यहाँ पे जितने लोग लाइव देख रहे हैं, दीपक जी देख रहे हैं, और मोरमा जी देख रहे हैं, और सोनी जी देख रहे हैं, और एकता जी देख रहे हैं, जितने लोग लाइव, मानिए चार शिक्षक हैं आप लोग, चार शिक्षक वायु प्रदूषण को पढ़ा रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा बेहतर तरीका किसका है, वही बात आपको कमेंट करके बताना है। माने इनमें से सबसे बेहतर तरीका आपको किसका लग रहा है, जिसका लग रहा हो वो कमेंट करके सभी लोग फटाफट बताएं। माने चार लोग वायु प्रदूषण को, एयर पोल्यूशन को पढ़ा रहे हैं, चार में से आप भी हैं, आप अपने आप को मानिए आप भी चार में से एक हैं। बताइए सबसे बेहतर तरीका कौन सा है आपके पढ़ाने का, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके, जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। भैया जी आप लोग कमेंट करके जवाब तो दे सकते हैं। शिवानी जी आप बताइए, भैया धर्मराज, रीना, गौरव, राहुल, प्रज्ञा, नुपुर, शबनम, श्वेता, कल्पना, जो भी लाइव हैं सभी लोग कमेंट कर। देखिए आइए मैं देखता हूं ध्यान से। प्रकरण को पूरा करने के बाद अभ्यास में दिए गए सभी प्रश्नों को उत्तर लिखवाना। देखिए बच्चों को लिखवाना, रटवाना, मारना, डांटना, कंठस्थ कराना, इन सभी की मनाही है एनसीएफ 2005 में। यह पूरी तरह से सही नहीं है। आगे बढ़ रहा हूं। विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक में प्रकरण का सस्वर पठन करने के लिए कहना और शब्दावली का अर्थ। देखिए मैंने कहा था शब्दावली याद करना, रटना, ये सारी जहां पे आ जाए वो तो आपका गलत। फिर कह रहा है अब यहाँ पे कुछ लोग बी और सी में सबसे ज्यादा कंफ्यूज हैं, तो भैया एक बार मैं पोल करा ले रहा हूं, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं अब जरा आप लोग कमेंट करके बताएं बी और सी में सबसे सही कौन है। जो लोग लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट बताएं बी और सी में सबसे सही कौन है। चलिए आइए देखते हैं। देखिए विद्यार्थियों से कहना कि वो दीपावली से पहले और बाद में वायु के नमूने इकट्ठा करें, उनकी गुणवत्ता का अध्ययन करते हुए निष्कर्षों को सरलीकृत करें। भैया ये प्राथमिक कक्षा का बच्चा नहीं करेगा, ये उसके बस की बाहर की बात है। अब वो बेचारा कहां से करेगा वायु प्रदूषण के लिए, वो क्या करेगा निष्कर्ष के लिए सारणीकृत करना, ये बच्चों के प्राथमिक कक्षा का काम नहीं होता। किसके आधार पर? एनसीएफ 2005 के आधार पर। हमें बच्चों को सूचना से दूर रखना है, सूचना को ज्ञान नहीं मानना है। अब बच्चा एक ही विकल्प, विद्यार्थियों को वायु प्रदूषण पर वृत्त चित्र बनाने के लिए कहना, क्योंकि जब वायु प्रदूषण आप पढ़ा रहे हैं, जब भी शिक्षक या शिक्षिका है, तो शिक्षण पद्धति का जो प्रयोग करेंगे उसमें वृत्त चित्र के माध्यम से विद्यार्थी प्रकरण को रुचिपूर्ण तरीके से समझते हैं। कैसा? रुचिपूर्ण तरीके से प्रकरण को समझते हैं। विद्यार्थी वायु प्रदूषण पर रोकथाम संबंधित तथ्यों पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं। इसके अलावा जो बच्चे दृश्य श्रव्य सामग्री के साथ साथ शिक्षण करने पर अधिगम और अधिक अस्थायी होता है। अब बच्चे को दिखाकर जब हम ये काम कराएंगे तो उनका जो अधिगम होगा वो काफी लंबा और अस्थायी होगा। इसलिए यहाँ पर दिए गए प्रश्न का जो सबसे सही उत्तर है, ठीक है, तो वह क्या होगा, 20 का राइट आंसर होगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि उनके पास प्रैक्टिस सेट है और प्रैक्टिस सेट में इसका उत्तर अलग दिया है। देखिए मेरा नाम दुर्गेश जायसवाल है और मैं YouTube channel E-Learning With Durgesh पर, E-Learning With Durgesh की फेसबुक पेज और यूट्यूब पे मैं पढ़ा रहा हूं। तो मैं जो पढ़ाता हूं वह केवल NCERT पढ़ाता हूं। क्या पढ़ाता हूं? NCERT पढ़ाता हूं। और क्यों पढ़ाता हूं? क्योंकि मैंने NCERT को कई बार पढ़ा है।
क्योंकि मैं सिविल का एक बेहतर अभ्यर्थी तो नहीं, एक असफल अभ्यर्थी रहा, लेकिन मैंने NCERT को कई बार पढ़ा, तो मैं NCERT के आधार पर तथ्यों की व्याख्या करता हूं। क्या करता हूं? NCERT के आधार पर तथ्यों की व्याख्या करता हूं। और ये एनसीएफ 2005 कहता है कि निष्कर्षों को सरलीकृत करना ये बच्चों का काम नहीं है। इसके पहले मैंने प्रश्नों को पढ़ाया था, जब मैंने भ्रमण विधि पढ़ाया था तो वहां पे भी मैंने बताया था कि बच्चों को ज्ञान की कुंजी नहीं मानना है, बच्चों को ज्ञान तक नहीं ले जाना है। इसलिए आप किस प्रैक्टिस सेट से पढ़ते हैं वो आप जाने, लेकिन मेरा जो पढ़ाने का तथ्य है जो एनसीएफ 2005 कहता है वो यही कहता है कि जैसे आपने देखा होगा प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय में बाल विज्ञान मेला लगता है, बाल विज्ञान मेला लगता है। उस बाल विज्ञान मेला में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें वायु प्रदूषण पर वृत्त चित्र दिखाया जाता है और उनसे बनवाया जाता है। तो यहाँ पर बच्चे रुचिपूर्ण तरीके से सीखते हैं, उनके रोकथाम के बारे में वो, वो बताते हैं, कार्टून बनाने के माध्यम से, चित्र के माध्यम से वो हमारे सामने तथ्यों को स्पष्ट करते हैं और उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं। उसके अलावा वो दृश्य श्रव्य सामग्री साउंड तेजा तेज करके, गाना बजाकर, एक मोमबत्ती जलाकर, एक अगरबत्ती जलाकर हम बच्चों को यह बता सकते हैं कि वायु प्रदूषण कैसे है, इस प्रकरण को कैसे पढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पर दिए गए जो प्रश्न है उसका उत्तर क्या होगा, वह दूसरा राइट आंसर है मेरे आधार पर। मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। यहां तक किसी के मन में कोई डाउट, कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं, लेकिन अगर विकल्प का हो तो भैया प्रैक्टिस सेट में कौन से पढ़ते हैं आप प्रैक्टिस सेट को जाने, क्योंकि मैं आपको E-Learning With Durgesh की तरफ से बता रहा हूं, ठीक। इसलिए छोटे बच्चों के लिए सरलीकृत और निष्कर्ष नहीं होगा। अभी मैं पूछ दूं कि प्राथमिक कक्षा में अनुशासन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, बताइए फटाफट कमेंट करके। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। यार आप लोग लंबा क्लास होती है और आप लोग इसी में लंबा कर देते हैं। चलिए यहां पर ध्यान से देखिएगा, एक शिक्षिका है, उस शिक्षिका आप में से कोई एक हो सकता है, शिक्षक कोई आप में से एक हो सकता है। तनावग्रस्त बच्चों की पहचान कर सकती है, यानी शिक्षिका तनावग्रस्त बच्चों माने उसके कौन से व्यवहार से आप ये जान जाएंगे कि बच्चा तनाव में है। जैसे हम ये जान जाते हैं कौन तनाव में है, कौन छोटी सी बात पर गुस्सा हो जाते हैं, कौन हर छोटी छोटी बातों को अपने ऊपर ले लेते हैं, वो समस्याओं को नहीं समझ पाते, वे तुरंत प्रतिक्रिया देना शुरू कर देते हैं। तो इनमें से भी बहुत सारे ऐसे लोग हो सकते हैं, लेकिन आप ऐसे लोग को कैसे पहचान करें? मैं तो पहचान कर लेता हूं, क्या आप भी ऐसे लोग की पहचान कर पाते हैं? अगर कर पाते हैं तो कौन सा विकल्प सही होगा? सभी लोग फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके प्रश्न का जवाब दें। आराम से बताइएगा, मैं पूर्ण व्याख्या करूंगा। आपसे निवेदन है कि अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो, क्लास समझ में आ रही हो तो शेयर जरूर करिएगा, अपने स्टेटस पे डाल दीजिएगा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे डाल दीजिएगा, फेसबुक पे डाल दीजिएगा, ठीक है। विद्या माई कसम है, सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। जितने लोग लाइक कर रहे हैं वो जल्दी से सिलेक्शन मिले, और जितने लोग लाइक किए भगवान उनके ऐसे बुद्धि विवेक बनाए रहे। न, दोनों से पैसा नहीं मिलता लाइक अनलाइक से, ये भी याद रखिएगा। आइए देखते हैं। देखिए यहां पर अति सक्रियता, अगर कोई बच्चा अति सक्रिय है इसका मतलब तनाव में है। जैसे कक्षा में जब कोई पढ़ाया जाता है, कोई बच्चा कहता है मैम मैं पहले बनाऊं, मैम मैंने बनाया है, मैम होमवर्क मेरा हो गया, मैम मेरा सवाल हो गया। अगर कोई बच्चा अति सक्रिय है, हाइपर एक्टिविटी वाला है, इसका मतलब ये नहीं हो तनाव, इसका मतलब क्या है, वह बच्चा प्रखर बुद्धि वाला है और वो विशिष्ट बालक के अंतर्गत आता है। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, यह उसके व्यवहार को नहीं बताता। बहुत बात करना, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं बहुत बात करता हूं, क्यों? क्योंकि मुझे तथ्यों को समझाना है, तो जरूरी नहीं जो बहुत बात करे वो क्या है, वो तनाव में हो। तो मैं पढ़ाते समय मैं चाहे जिस विषय को पढ़ाऊं मैं व्याख्या पूरा करता हूं, चाहे लोग लाइक करें ना करें, शेयर करें ना करें, क्योंकि जो पढ़ेगा वो अंत तक सिलेक्शन लेकर जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पढ़ाई में पूर्ण एकाग्रता, जैसे मैं जब पढ़ता हूं मैं एक ही बार पढ़ता हूं, तथ्य को स्पष्ट कर लेता हूं। मैं एक बार पढ़ता हूं, तथ्य को स्पष्ट कर लेता हूं। मैं, मेरी याददाश्त सही है कि एकाग्रता ऐसा होता है मुझे नहीं पता, मैं ऐसा क्या, मैं कोई भी तथ्य होता मैं एक ही बार पढ़ लेता हूं और फिर मैं अच्छे से पढ़ा लेता हूं। इसका मतलब ये नहीं मैं तनाव में हूं, मतलब ये भी गलत, ये भी। आक्रामक व्यवहार से, मतलब छोटी छोटी बातों पर आक्रामक हो जाना, छोटी छोटी बातों पे जैसे बच्चे नाराज हो जाते हैं, गुस्सा कर लेते हैं, कहते हैं नहीं ये नहीं करना वो, मतलब थोड़ी छोटी बातों पर अपने आप को क्या करना, तुरंत प्रतिक्रिया देना। ऐसे बच्चे प्रायः तनाव से घिरे होते हैं और अधिगम प्रक्रिया के दौरान बच्चों में यह चीजें प्रायः देखने को मिलती है। ठीक, इसलिए यहां पर दिया गया जो प्रश्न है, सभी लोगों ने सभी लोगों ने क्या है, ए इसका राइट आंसर बताया है। हाइपर एक्टिविटी के बारे में मैंने बता दिया, और जो लेट से जुड़े होंगे थोड़ा सा वीडियो पीछे करके देख लेंगे। मैंने हाइपर एक्टिविटी, बहुत बात करना, पढ़ाई में पूर्ण एकाग्रता, मैंने चारों विकल्प की व्याख्या कर दी। जो स्टार्टिंग से वीडियो को देख रहे होंगे उन्हें सारी बातें समझ में आ रही होंगी, क्योंकि अगर इससे बेहतर पर्यावरण सीरीज या पर्यावरण, गणित और हिंदी शिक्षण कोई पढ़ा दे, इस चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाइएगा, क्योंकि आपके भविष्य से बढ़कर मेरा चैनल नहीं है। मैं इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं, अगर आप तथ्य को अच्छी तरह समझ लेंगे, सीटेट पास होने से कोई भी माइकलाल आपको रोक नहीं पाएगा। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन आपको अंत तक बने रहना पड़ेगा। अगर आप ये सोचे तुरंत आया, तुरंत आपको आ, हलवा बना के दे दो, आप खा ले और आपका सीटेट हो जाए, तो ऐसा नहीं है, आपको सीटेट के लिए समय देना पड़ेगा। ठीक है, यहां पर देखिए, अभिभावक शिक्षक अंतःक्रियाओं को उपलब्ध कराने का मुख्य उद्देश्य क्या है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। ठीक, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। मैं अच्छों के लिए ही अच्छा बोल सकता हूं, बुरों को जब अच्छा बोलने लगेंगे तो अच्छे की वैल्यू कम हो जाएगी। इसलिए हमेशा अच्छे को अच्छा, बुरे को बुरा बोलना सीखिए, ताकि अच्छे की वैल्यू रहे। अगर मैं पास और फेल वालों को एक ही नाम से अगर पुकारा जाए तो फेल होने वाले और पास होने वाले में कोई अंतर नहीं होगा। इसलिए याद रखिएगा, लाइफ में हमेशा अच्छा अच्छा और बुरे को बुरा जरूर कहिएगा, वरना अच्छे वालों की कोई भी वैल्यू नहीं रह जाएगी। यहाँ पर दिए गए प्रश्न में चार विकल्प हैं आपके पास, चारों विकल्प में से किसी एक विकल्प का चयन करना है। आइए मैं तथ्यों की व्याख्या करता हूं। हाँ, आप लोग जवाब तुरंत दिया करिए। देखिए बहुत सारे लोग हैं वीडियो को लाइव देखते हैं, उसका जवाब नहीं करते। भैया आप जवाब देते हैं तो एक बात स्पष्ट होती है कि जो प्रश्न आप परीक्षा में बताते हैं वो यही बता लीजिए, तो आपके अंदर धड़क खुलती है, प्रश्नों के उत्तर एनालिसिस करने का तरीका आपके अंतर्गत आता है, आपके अंदर स्पीड आती है, इसलिए आपको प्रश्न का उत्तर जरूर टाइप करना चाहिए। बाकी आपकी इच्छा, आप स्वतंत्र हैं, क्योंकि मेरे कहने पे आप मत करिए, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, मेरे कहने पे नहीं, आपकी मेहनत पर मिलेगा। यहाँ पर देखिए, विद्यालय में हो रहे क्रियाकलाप के बारे में जानकारी को साझा करना। यहाँ पर देखिए, विद्यालय में हो रहे क्रियाकलाप के बारे में जो जानकारी करना है वह तो जरूरी है, लेकिन इसका उद्देश्य नहीं है। एक यहाँ पे मुख्य उद्देश्य पूछा, ये मुख्य उद्देश्य नहीं है भाई, अभिभावक को तो अवगत कराना है, ये बात आपको पता है। फिर एक दूसरे की कमियां उजागर करना, मैंने आपको बताया है हमें बच्चों की गलतियों से सीखना है। यहाँ पर एक लेसन है अधिगम, जिसमें थार्नडाइक को आपने पढ़ा होगा। थार्नडाइक कहते हैं बच्चा गलती करके सीखता है। जैसे मैं आपको कहता हूं, जितने लोग लाइव हैं, चाहे वो डेढ़ सौ हो चाहे दो सौ हो, जितनी भी संख्या हो, सभी लोग कमेंट करके जवाब जरूर दिया करें। ठीक, आगे एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध विकसित करना। देखिए, संबंध विकसित करने से अभिभावक शिक्षक के अंतःक्रिया को उपलब्ध नहीं उद्देश्य होगा। पुनर्बलन और सुधार के लिए बच्चे की योग्यता और कमजोरियों के बारे में चर्चा करना। सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते, कुछ मेरी तरह मंदबुद्धि बालक होते हैं, कुछ आपकी तरह प्रखर सामान्य बुद्धि बालक या बालिका होते हैं। तो सभी की जो बौद्धिक क्षमता है वो सभी की अलग-अलग होती है। तो उनके बाद उनके पुनर्बलन में, उनके सुधार में बच्चों की योग्यता कमजोरी के बारे में चर्चा करना। आपके लड़के की ये कमजोरी है, उसका वीक पॉइंट है, ये उसका स्ट्रांग पॉइंट है। बहुत सारे लोग पढ़ने में बड़े तेज होते हैं, थोड़ी थोड़ी बातों पर बड़े बड़े मुंह बनाना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे लोग भी आपको देखने को मिलेंगे, आपकी कक्षा में मिलेंगे। उन बातों को बच्चों के अभिभावक तक पहुंचना, इसका मुख्य उद्देश्य है कि उनका जो बच्चा है आपकी कक्षा में क्या कर रहा है, ठीक है, और उसकी एक्टिविटी क्या है, और उसकी एक्टिविटी की सकारात्मक रिपोर्ट देना, उन पर उनसे चर्चा करना, उनकी कमियों को जानना, उनकी कमियों को सुधार करना, यह शिक्षक का करना है। कहां पर? NCERT के आधार पर, एनसीएफ 2005 के आधार पर। मैं आगे प्रश्न की तरफ बढ़ रहा हूं। जितने लोग को क्लास समझ में आ रही होगी वाई कमेंट करें, जितने लोग को नहीं समझ में आ रही है वो एन कमेंट करें कि प्रतिदिन शाम को E-Learning With Durgesh पर जूनियर की प्राइमरी की classes E-Learning With Durgesh free चलती है। और सबसे बड़ी बात, ये जो क्लास चल रही है संस्कृत की भी साढ़े दस बजे से चलेगी और सात बजे से आपकी EVS, गणित और हिंदी शिक्षण चलेगा, तीनों शिक्षण। उसके पहले विज्ञान, गणित और अंग्रेजी शिक्षण चलता है, फिर उसके बाद cdp चलेगा। तो सारी क्लासेस क्रमवाइज चल रही हैं आपके E-Learning With Durgesh पर। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। इन सभी क्लास के लिए आप लोग टेलीग्राम पे जुड़िए। जो लोग अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े, डिस्क्रिप्शन में उसका नंबर होगा, टेलीग्राम पे वहां पे जुड़ सकते हैं। Online class, notes, video lecture भी E-Learning With Durgesh पर उपलब्ध है। सभी बड़े शहर मैं आप लोग कहते होंगे सर बढ़ाते रहते हैं और यस या नो लिखने कहते हैं, क्योंकि मैं आपके दिमाग को हमेशा व्यस्त रखना चाहता हूं। जब आपका व्यस्त दिमाग व्यस्त रहेगा तो आप हमेशा नई चीजें करेंगे, आपके अंदर रचनात्मक गुण का विकास होगा और आप हमेशा बेहतर करने के लिए आगे बढ़ेंगे। सभी बड़े शहर सड़कों पर भारी संख्या में वाहनों के कारण वायु प्रदूषण की समस्या का सामना कर रहे हैं। ये तो हम लोग भी देखते हैं, जिसे हम जाम कहते हैं। पर्यावरण संरक्षण के लिए शहर के लोग व्यक्तिगत रूप से किस माध्यम का सहयोग, अपना सहयोग दे सकते हैं? सभी लोग फटाफट कमेंट करें, कमेंट करके जवाब दें। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग इस प्रश्न का जवाब देंगे।
टेलीग्राम पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो Durgesh Sir सर्च करिएगा बिना स्पेस के, E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप करके घर बैठे आप NCERT पैटर्न के सभी नोट्स प्राप्त कर सकते हैं ऑनलाइन। ठीक, यहां पर ध्यान से देखिए, मेरी बात समझिएगा। जैसे आप लोग स्कूल जाते हैं, छोटा सा मैं कल्पना करता हूं, सभी लोग स्कूल जाते हैं, कुछ लोग स्कूटी से जाते हैं, कुछ लोग बाइक से जाते हैं, कुछ लोग रोडवेज से जाते हैं, कुछ लोग टेम्पो से जाते हैं, सब अलग अलग वाहनों से जाते हैं। तो जो बाइक से जाते हैं, एक पर एक बैठ के जाता है। यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर एक ही बात करना है कि इनको कैसे प्रदूषण को कम किया जाए। तो भैया फटाफट कमेंट करें आप लोग। देखिए आइए इसके बारे में बात करते हैं। कुछ लोग विकल्प ए बता रहे हैं, पहले मैं ए पे चर्चा करता हूं। कह रहा है कि पर्यावरण सुरक्षित सीमा के लिए व्यक्तिगत वाहन के इंजन की नियमित जांच करना। देखिए व्यक्तिगत इंजन की जांच करना और ना करने से पर्यावरण पर बड़े शहरों पर भारी संख्या में वाहनों का जो समस्या है पर्यावरण, वो खत्म नहीं हो पाएगी। इसलिए यह आप अपना सहयोग दे सकते हैं, यहां से सहयोग नहीं दे सकते। फिर कह रहा है आने जाने के लिए सार्वजनिक यातायात की व्यवस्था करना। यहां पर इसका उत्तर बी होगा। कैसे बी होगा, आइए मैं इसको अच्छे से डिफाइन करता हूं। जैसे कोई स्कूटी से जाता है, कोई बाइक से जाता है, कोई आ, अपने बुलेट से जाता है, अलग अलग लोगों से अलग अलग तरह के लोग जाते हैं। मान लीजिए आपकी कक्षा में 40 लड़के पढ़ते हैं, पता चला 10 लड़कियां स्कूटी से, 5 लड़के बाइक से आते हैं, बाकी कुछ लोग अपने साइकिल से आते हैं। अगर ये दस सौ दस स्कूटी से आते हैं, 10 के धुएं, 5 के, 15 के धुएं निकलेंगे। अगर ये एक बस से आते या एक टेम्पो से आते तो एक टेम्पो से प्रदूषण होता, बाकी से नहीं होता। तो वहां पर क्या है, सार्वजनिक वाहन का प्रयोग करना। जी हाँ, जूनियर की क्लास प्रैक्टिस सेट लगातार चलती है, उसकी क्लास की टाइमिंग सर कितने बजे है? और टेलीग्राम पे मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, शायद 5 बजे से है क्या जूनियर, नहीं 5:30 बजे से, जूनियर क्लास 5:30 बजे से है, ठीक है। तो यहां पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, दिए गए प्रश्न का जो सबसे उपयुक्त विकल्प है वो यहां पर 20 का राइट आंसर है। क्या जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सबको समझ में आ गया? अगर सबको समझ में आ गया तो भैया संख्या कम क्यों हो रही है? इसका मतलब आप लोग निष्क्रिय हो हैं और क्लास में सक्रिय होना चाहिए, क्योंकि अगर क्लास में आपके शोरगुल नहीं हो रहा है, क्लास में अगर आपका अनुशासन है, इसका मतलब आपकी अच्छी शिक्षण विधि नहीं, आप अच्छे शिक्षक नहीं है। क्लास में शोरगुल होना चाहिए, क्लास में अनुशासन नहीं रखना चाहिए बच्चों को। यह प्राथमिक विद्यालय का एनसीएफ 2005 कहता है। शेयर करिए यार, संख्या बढ़नी चाहिए। विद्या माई कसम है, सभी लोग फटाफट वीडियो को शेयर करें, सभी लोगों तक तो पहुंचाइए। चलिए एक छोटा सा प्रश्न है और मैं उम्मीद करता हूं ये प्रश्न आप सभी लोग बता लेंगे, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं, जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। देखिए यहां पर कह रहा है वायु हर जगह है। इस प्रकरण को पढ़ाते समय एक शिक्षक शिक्षार्थियों से निम्नलिखित प्रश्न पूछता है। यहाँ पे 4 विकल्प दिया गया है, आपके पास 30 सेकंड का मैं समय देता हूं, 30 सेकंड पे आपको सही विकल्प का चयन करना है। सभी लोग फटाफट कमेंट करें।
देखिए, किसी भी क्लास के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा और टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में वीडियो के दिया है, नहीं तो आप दुर्गेश सर बिना स्पेस के सर्च करके E-Learning With Durgesh को ज्वाइन कर लीजिएगा, यही लोगो आपको मिलेगा लगा हुआ, ठीक। और वहां पर सभी क्लास की टेलीग्राम पे लिंक सब कुछ मिल जाएगी। बिना समय गंवाए आप लोग वीडियो को शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए। अगर आपको लग रहा है कि मैं बेहतर पढ़ा रहा हूं, आप यहां पढ़कर सीटेट बेहतर अंकों से क्वालिफाई हो सकते हैं, तभी पढ़िएगा, ठीक। चलिए फटाफट टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, वहां सभी जानकारी मिल जाएगी, क्योंकि आप जानकारी मत लीजिए, क्लास पढ़िए, समय बहुमूल्य है, जानकारी लेने के लिए टेलीग्राम है। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा। चलिए ध्यान दीजिएगा, अब मैं एकदम आराम से इसको समझा रहा हूं, एकदम बढ़िया से। किसके आधार पर? NCERT के आधार पर। अच्छा, कुछ लोग ऑनलाइन क्लास, देखिए ऑनलाइन क्लास के लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट संबंधित आप जानकारी यहां से लेंगे। अब मैं यहाँ पे बता रहा हूं, देखिए क्या मृदा में वायु है? अभी बच्चा जिसे मैं पूछूंगा कि मैं आपसे पूछा, ठीक है, ठीक है, यहां पर ध्यान से देखिएगा, क्या मृदा में वायु है? एक बड़ा प्रश्न है। जैसे मैंने आपसे पूछा कि क्या मृदा में वायु है, तो आप क्या करेंगे? आप उसमें क्या करेंगे? इसका वर्गीकरण करेंगे, संवेगात्मक करेंगे, अवलोकन करेंगे, उस पर चिंता करेंगे, सोचेंगे हाँ यार मृदा में वायु है कि नहीं है। अगर नहीं है तो केचुआ जो होता है वो जमीन में कैसे रहता है, चूहा जमीन के अंदर कैसे जिंदा रहता है? इसका मतलब कि क्या है, उसमें वायु है। फिर क्या पानी के अंदर वायु है? अगर पानी के अंदर वायु नहीं है तो उसमें ऑक्सीजन कैसे है? अगर ऑक्सीजन नहीं है तो गलफड़े से सांस कैसे लेती है मछलियां? इसका मतलब बच्चे सोचेंगे यार पानी में वायु है तभी तो लोग जिंदा है, इसलिए वो सोचेगा हाँ इसमें चिंता करेगा। क्या हमारे शरीर में भी वायु है? अब बच्चा क्या करेगा, अपने मुंह से फूकेगा, जब फूकेगा तो गुब्बारा फूल जाएगा। हथेली पर जब हवा मारेगा उसको क्या पड़ेगा, भार पता चलेगा, तो जानेगा हाँ यार हमारे शरीर में भी तो वायु है। फिर इसका मतलब ये भी सही है, क्या हमारी हड्डी में भी वायु है, क्या हमारी हड्डियों में भी वायु है? इस विषय के लिए है या नहीं? शायद नहीं है। इस विषय के लिए बच्चा क्या करेगा, चिंतन करेगा। मतलब यहां पर दिए गए प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या होगा, 20 का राइट आंसर है। माने बच्चे को चिंतन करना है, बच्चा सोचेगा, ठीक। यहां पर क्या होगा, बच्चे को चिंतन करना है। जैसे मैं कह दूं, अगर आप शिक्षक हैं और बच्चों को यह पढ़ाना है कि वायु में भार होता है तो कैसे पढ़ाएंगे? एकदम आसान तरीका, बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे, वायु में भार होता है। क्योंकि अगर केवीएस के इंटरव्यू में यह प्रश्न पूछा जा चुका है, अगर आपने केवीएस, क्योंकि मेरे यहाँ से काफी लड़के जो सिलेक्ट हुए हैं, ठीक है, तो वो आ, तो केवीएस के इंटरव्यू में पूछा गया था पिछली बार कि वायु में भार होता है, अगर एक अध्यापक है तो कैसे पढ़ाएंगे। एकदम आसान तरीका मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, यह आपकी सीटेट में भी काम करेगा, केवीएस के इंटरव्यू में भी काम करेगा, ठीक। ये मेरी बात को ध्यान समझिए। देखिए उन्होंने कहा कि जैसे बच्चे जब दीपावली खत्म होती है तो यहाँ पर जो दीप जला जाते हैं उससे बच्चे क्या करते हैं, प्रायः तराजू बनाते हैं। क्या बनाते हैं बच्चे, प्रायः क्या बनाते हैं, तराजू बनाते हैं। तो एक काम करिए, दो गुब्बारे लीजिए, क्या करिए, दो गुब्बारे लीजिए, उनको समान मात्रा में फुला लीजिए। और फुलाने के बाद क्या करिए, उन्हें एक डंडे में के दोनों छोर पर बांध दीजिए। क्या करिए, डंडे के दोनों छोर पर बांध दीजिए और उसको पकड़िए, बच्चों के सामने पकड़िए। बच्चा देखता है दोनों के भार बराबर है। अब क्या करिए, किसी एक गुब्बारे में, जैसे ये बी है इसको सी कर देते हैं, किसी एक गुब्बारे में सुई चुभोइए। जब सुई चुभोएंगे ये पिचक जाएगा और क्या हो जाएगा, डंडी नीचे की तरफ आ जाएगा। अब बच्चे जान जाएंगे इसका मतलब ये हवा निकल गया इसलिए हल्का हो गया और ये वाला क्या हो गया, भारी हो गया, ये ऊपर चला गया और ये नीचे। बच्चे के दिमाग में तुरंत आएगा कि इसका मतलब वायु में भार होता है। अब हथेली लीजिए और हथेली पर फूकिए, जैसे अपने हाथ की जो हथेली होती है, ये मुझे चित्र बनाने नहीं आता, ये आपकी जैसे हथेली है, मान लीजिए किसी की हथेली है, इस हथेली पर जोर से फूकिए, मेरा आर्ट बड़ा गंदा है इसलिए सॉरी, हथेली पर फूकिए। जब हथेली पर फूकते हैं क्या उस पर बल काम करता है, क्या उस पर भार लगता है? इसका मतलब वायु में भार होता है। ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ कि अवलोकन का मतलब क्या है। आइए मैं, किसी ने पूछा कि अवलोकन के बारे में भी समझाइए, ठीक है, तो मैं अवलोकन के बारे में भी यहां पे स्पष्ट कर देता हूं। ठीक है, आइए मैं अच्छे से स्पष्ट कर रहा हूं। भैया आप लोग शेयर कर देंगे, आपकी संख्या कम हो जा रही है बढ़ने की जगह, आप लोग बढ़ाइए संख्या, मैं आपको अवलोकन ही पढ़ा रहा हूं। अवलोकन क्या है आइए मैं ध्यान से बता रहा हूं। अब उसमें से इसी में कोई बच्चा क्या कर रहा था, वो एक बात ध्यान से देख रहा था, क्या कि टीचर थे, मेरी बात समझिएगा, टीचर ने क्या किया, मेरी बात को गौर समझिएगा। टीचर ने क्या किया, पहले एक डंडी लिया, डंडी में दो गुब्बारे लिए, दोनों गुब्बारे को उन्होंने क्या किया, पहले उन्होंने फुला दिया, ठीक है, दोनों क्या किया उन्होंने फुला दिया। फुलाने के बाद उनको एक रस्सी से बांध दिया और रस्सी से क्या किया, बांध दिया। बांधने के बाद हम लोग को दिखाए बराबर मात्रा में था। उसके बाद एक गुब्बारे को उन्होंने सुई चुभो दिया, एक गुब्बारा नीचे हो गया, इसका मतलब वायु में भार होता है। लेकिन उसने सारी प्रक्रिया का क्या किया, अवलोकन किया। अब वो घर जाकर जब प्रक्रिया को दोहराता है वो पूरी तरह से कर पाता है, मतलब उसने अवलोकन किया। यहां पर उसने क्या किया, उस तथ्य को अवलोकन किया। जैसे बीज को बोने के बाद पेड़ तक कैसे बनता है, बच्चे को हर एक स्टेप के बारे में जानकर लिखकर समझना जो है वो अवलोकन करना है। अब कहेंगे सर ये वर्गीकरण क्या है, इसे क्लासिफिकेशन कहते हैं। जैसे कक्षा में कह दिया जाए कि कितने लड़के ऐसे हैं जितने लोग टिफिन लाए हैं, कितने लोग टिफिन नहीं लाए हैं, कितने लोग रोटी लाए हैं और कितने लोग सब्जी लेकर आए हैं, सभी को अलग-अलग बताओ। तो कहते हैं सर 5 लोग रोटी लाए हैं, 5 लोग चावल लाए हैं, 3 लोग टिफिन नहीं लाए हैं, 2 लोग मैगी लाए हैं, सर 8 लोग ब्रेड लाए हैं। इस प्रकार बच्चों ने चीजों को अलग-अलग किया मध्याह्न भोजन के आधार पर। इसका मतलब ये हो गया कि बच्चों ने वर्गीकरण किया, बच्चों ने क्लासिफिकेशन किया।
यहां पर क्या होगा, बच्चों ने क्लासिफिकेशन किया। अब संवेगात्मक कौशल क्या होता है, अब बच्चों के अंदर के गुण जो बाहर निकल कर आते हैं उसे हम संवेगात्मक कौशल के नाम से जानते हैं। मतलब यहां पर जो प्रश्न आपका दिया गया था उसका जो सबसे उपयुक्त विकल्प है वो आपका बी होगा, चिंतन कौशल। जैसे मैं आपसे कहूंगा क्या, क्या यहां पर E-Learning With Durgesh पर आप पढ़कर सीटेट को उत्तीर्ण कर पाएंगे, तो आपके मन में ये बात उठेगी मैं कर पाऊंगा या नहीं, आपके मन में चिंता होगी और आप कहेंगे सर कि क्लास पेड क्लास में कम चीजें पढ़ाई जाती हैं, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि कम चीजें पढ़ाकर भी सिलेक्शन दिया जा सकता है, कम चीजें पढ़ाकर भी सिलेक्शन दिया जा सकता है। तो ये आपने क्या किया, चिंतन किया। मैंने जैसे देखा, मैंने क्या किया, या अवलोकन किया कि आप लोगों में से कुछ लोग वीडियो को लाइव देखते हैं लेकिन उनको शेयर करना और लाइक करने में कठिनाई होती है। फिर ऐसे लोग का ऐसे लोग को देखकर अपना मनोबल टूटता है और लगता है यार इतना मेहनत क्यों करो, जब लोग शेयर नहीं करते, जब लोग लाइक नहीं करते। तो ये अवलोकन किया। फिर वर्गीकरण, फिर मैंने ये देखा कि कुछ लोग केवल टाइम पास करने आते हैं, आएंगे और चले जाएंगे, कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पूरी ईमानदारी से, पूरी मेहनत से पढ़ते हैं और प्रतिदिन क्लास में टाइम से आते हैं और दस-दस लोगों को प्रतिदिन कक्षा के बारे में बताते हैं। फिर मैंने क्या किया, उनका वर्गीकरण किया, उनका क्लासिफिकेशन किया। फिर संवेगात्मक कौशल, फिर मैंने क्या किया कि इन सबको देखने के बाद मुझे लगा यार किसी कैरियर से नहीं खिलवाड़ करना चाहिए, लोग पढ़ें या ना पढ़ें, मुझे हर प्रश्न की विस्तृत व्याख्या करनी चाहिए। इसके लिए मुझे लाइव आने के बाद मुझे उनके जीवन के खिलवाड़ न करके हमें तथ्यों को व्याख्या करना चाहिए, क्योंकि उनकी कैरियर से बढ़कर हमारी क्लास नहीं है। इसको हमने क्या किया, संवेगात्मक कौशल लिया। इस प्रकार हमने चारों विकल्प के बारे में बता दिया। अब मैं बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। ज्यादा पढ़ना मायने नहीं रखता, सिलेक्शन मायने रखता है। इसलिए याद रखिएगा कि आप ये मत सोचिएगा कि सर प्रश्न कम क्यों हो रहा है, प्रश्न के लिए सिलेक्शन के लिए आप पढ़ रहे हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं, स्क्रीनशॉट चाहे तो कर लें। अगर आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तभी आप पढ़िएगा, वरना इसलिए नहीं कि प्रश्न सर आप कम कर रहे हैं, प्रश्न तो आपको और कराना चाहिए। जी नहीं, आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए है, निम्नलिखित में से भोजन बनाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? प्राय महिलाएं भोजन बनाती हैं और जितने लोग भोजन बनाती हैं वे सभी लोग जरा कमेंट करें और कमेंट करके बताएं कि भैया सबसे अच्छा तरीका क्या है भोजन बनाने का। पुरुष भी बनाते हैं नो डाउट, मुझे तो रोटी बनाने, मैं तो रोटी गोल बना ही नहीं पाता, वो भारत के नक्शा उक्शा बना लेता हूँ, रोटी नक्शे की तरह बनता है, कभी गोल ही नहीं बनता। तो आप लोग फटाफट कमेंट करें कैसे। एकदम हलवा प्रश्न है, किसी का गलत नहीं, मैं यहाँ पे अब व्याख्या तो करना नहीं है कि भैया सर ये बताइए कि आपको कैसे व्याख्या करना है, एकदम हलवा है। यहां पर हम देखेंगे बैक्टीरिया नष्ट करने सब्जियों का, अरे भैया ये आइए कि पहले उसको धो ले तब काटे, क्योंकि अगर ये NCERT में यार सब मेरे नोट्स में है, अगर आपने पढ़ा होगा मेरी नोट्स, आप पेड क्लास के मेंबर जो होंगे क्लास के साथ नोट्स भी पढ़िए तो आपको पूरा ये पता होगा कि पहले सब्जी को धो लो तब काटो, क्योंकि काटने के बाद धोएंगे तो क्या होगा, उसकी जो खनिज लवण और विटामिन तो धुल जाएंगे ना।
ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। क्या आप लोग प्रतिदिन क्लास में रहेंगे? साढ़े आठ बजे सीडीपी क्लास चलेगी, भूलिएगा मत। साढ़े नौ बजे क्लास जीएस की, साढ़े दस बजे संस्कृत की। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। सबकी लिंक टेलीग्राम पर मिलेगी। अब देखिए यहां पर ईवीएस खत्म, अब मैं अगले की तरफ बढ़ रहा हूं। अब यहां से शुरू होगा आपका सीटेट की मैथ पेडागोगी की क्लास, मतलब गणित शिक्षण। तो भैया कितने लोग ऐसे हैं जो गणित शिक्षण के लिए पूरी तरह से तैयार हैं? फटाफट कमेंट करें। और आप एक मिनट का समय लगेगा, एक मिनट से कम का, पहले वीडियो को शेयर करके तब आइए, क्योंकि आप अभी मैं केवल एक शिक्षण पढ़ाया जिसका नाम क्या था, क्या नाम था बताइए? अभी हमने केवल एक शिक्षण पढ़ाया जिसका नाम था पर्यावरण शिक्षण। अब हम गणित शिक्षण की तरफ बढ़ रहे हैं और इसको पढ़ाने के लिए हम पूरी तरह से NCERT का यूज करेंगे। कहेंगे सर NCERT कैसे? NCERT किताब गणित का जादू। एक परीक्षा में प्रश्न पूछा जा चुका था केवीएस के इंटरव्यू में कि प्राथमिक कक्षा में जो गणित किताब पढ़ाया जाता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है गणित का जादू। एक प्रश्न आपका यहाँ से इंटरव्यू का भी तैयार हो गया कि प्राथमिक कक्षा में जो गणित पढ़ाई जाती है उस किताब का नाम क्या है? तो इस किताब का नाम है गणित का जादू। तो हम गणित के जादू किताब पर मैं आगे के प्रश्न की व्याख्या करूंगा, ठीक है। और उससे बाद आप अपने इंटरव्यू वाले प्रश्न को भी अच्छे तरह तैयार करते रहिए। और जल्द ही जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं उन सभी को मैं जौनपुर जिला बुलाकर मैं इंटरव्यू का भी मॉक टेस्ट देने वाला हूं। और इसीलिए कुछ पेड क्लासेज में थोड़ी सी विलंब हो रही होगी क्योंकि मैं भी छोटा सा स्टूडियो बनवाने का प्रयास कर रहा हूँ और जल्दी बनने जाएगा और मैं आपके बीच लेकर आऊँगा। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। तो वीडियो को आप लाइक करें या ना करें, लेकिन शेयर जरूर कर दीजिएगा क्योंकि सभी लोगों तक पहुंच जाए। और ये classes E-Learning With Durgesh की जौनपुर जनपद के सिराजी हिंद से चलती है। और यहाँ पे ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए एक नंबर दिया गया है, यह नंबर हो सकता है आपके काम में आ जाए, ठीक है, आपके साथियों के भी काम में आ जाए। जी शिक्षक भर्ती की आ, क्लास चल रही है, शिक्षक भर्ती क्लास के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए कक्षा पांच के विद्यार्थियों को समतल आकृति के क्षेत्रफल, समतल का मतलब जैसे ये देखिए ये हमारा समतल हो गया, लेकिन यहां पर मैंने क्या किया, देखिए यहां पे मैं थोड़ी सी मैं आकृति में परिवर्तन कर रहा हूं। ये देखिए ये क्या हो गया, ये थ्री डी, ये समतल नहीं रह गया, इसमें थ्री डायमेंशनल है, ये टू, तो उसको सब परिचित कराया जा सकता है। कैसे? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। एकदम हलवा वाला प्रश्न है, मतलब इससे हलवा हो ही नहीं सकता। बताइए सभी लोग, बताइए, इतनी मेहनत से पढ़ाने के बाद इतनी कम संख्या रहती है, क्या आप लोग नहीं चाहते कि और लोगों तक पहुंचे? क्या आप नहीं चाहते कि अच्छी चीजें ज्यादा लोग तक जाए? अगर ऐसा है, अगर आपके विचार में ऐसा है तो वीडियो को जरूर पहुंचाइएगा। ये अपना चैनल मानकर, ये मेरा नहीं। और डेली लाइव टाइम से आया करिए, उसके लिए लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, और नहीं तो Durgesh Sir सर्च करिएगा, स्पेस मत दीजिएगा, E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। आइए मैं यहाँ पे बताऊं, जहां पे सूत्र आ जाए, याद रखिएगा सूत्र का प्रयोग नहीं करना है, सूत्र नहीं याद करना है। क्यों? एनसीएफ 2005, मैं बार बार आपको समझाता हूं, मैं यहां तक बताता हूं कि कहां मिलेगा, ये मेरे नोट्स में NCERT की मिलेगा। क्षेत्रफल की वर्गों के गणन की सहायता आकृतियों का क्षेत्रफल गणना करना, याद करना। फिर क्या रहा है, विभिन्न वस्तु जैसे हथेली, पत्ती, पेंसिल आदि की सहायता से किसी भी आकृति का क्षेत्रफल। जैसे मैंने यहाँ पे रख दिया एक किताब, कितना जगह लेगा सर? ये तो इतना जगह लेगा, तो ये क्या हो गया, इसका क्षेत्रफल। जैसे मैंने यहाँ पे अपना हाथ रख दिया, ठीक है, मैंने यहाँ पे हाथ रख दिया, तो ये हाथ कितना जगह लेगा, ठीक है, मैंने यहाँ पे पेंसिल रख दी, मैंने यहाँ पे पेंसिल रख दी, अब मैं कह दिया ये कितना जगह लेगा, तो पत्ती रख दिया, हमने कॉर्ड रख दिया, तो कितना जगह लेगा, यह बच्चों को पहले ही बताना है, ये क्षेत्रफल लेगा। तो इसलिए यहाँ पे जो प्रश्न का उत्तर होगा वह चौथा या डी इसका राइट आंसर होगा। आप कुछ लोग कह रहे सर मैं पढ़ाते समय मेरी गलती हो जाती है। देखिए जब मैं प्रश्न को पढ़ाया करूं, आप जितनी भी गलती करेंगे माफ है, मैं गोली नहीं मार दूंगा, लेकिन यहां गलती करेगा, मेरी निवेदन है कि परीक्षा हाल में गलती मत करिएगा, सारी गलतियां कर लीजिए, सब प्रश्न का उत्तर गलत बताइए, यहां से सीख कर जाइए। मैं आपको सिखाने आता हूं, मैं पढ़ाने नहीं आता, मैं आपको रटाने नहीं आता, मैं आपको सिखाने, मैं आपको सिलेक्शन के लिए पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं बेल मैं तीन तीन बार सीटेट क्वालिफाई हूँ। और मैं ये चाहता हूं आप भी जब भी आए तो हर गेंद को बाउंड्री के बाहर भेजें, उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको अपना बेस्ट देना पड़ेगा। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। आप व्याख्या समझ गए, बच्चों को रटाना नहीं है, बच्चों को याद नहीं करवाना है, बच्चों को मारना नहीं है, बच्चों को डांटना नहीं है, बच्चों को कंठस्थ नहीं कराना है, किताबी ज्ञान नहीं देना है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगली क्लास साढ़े आठ बजे से सीडीपी की है। अगला प्रश्न आपके बीच आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा धीरे पढ़ा रहा हूं क्या। गणित में गणना करने से संबंधित कौशलों को किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? जैसे बहुत से बच्चों को गणना करने में बड़ी समस्या होती है, आप कैसे उस गणना करने की जो तकनीक है उसे कैसे बढ़ाएंगे? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। जैसे कैलकुलेशन जिसे कहते हैं, सभी लोग फटाफट कमेंट करें, बताएं कैलकुलेशन को कैसे बढ़ाया जा सकता है। जी हाँ, मैं ये क्लास जौनपुर से चलती है, टीडी कॉलेज गेट के पास, रोडवेज जौनपुर में चलती है क्लास। अगर ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना है तो ये नंबर है ये, और अगर इस पर व्हाट्सएप करिएगा, अन्यथा ये मेरा व्यक्तिगत नंबर बहुत जरूरी है तो मुझे व्हाट्सएप करिएगा, कॉल करने से बचिएगा। देखिए यहाँ पर क्या है, एल्गोरिथम का वर्णन करना। देखिए फिर आ गया एल्गोरिथम, परिभाषा, सूत्र, ये गलत। दूसरी बात, केवल संकलनात्मक ज्ञान देकर, तो ये भी गलत। संकल्पनाओं और प्रक्रियाओं को स्पष्ट करने के बाद अधिक से अधिक अभ्यास करना, ये कुछ हद तक सही लग रहा है। फिर आगे बढ़ रहे हैं, कक्षा में अभ्यास हेतु क्रियाशील गतिविधि का आयोजन करना। आइए मैं इस तथ्य को व्याख्या करता हूं कैसे। जैसे मैं बचपन में जब बहुत छोटा था तो पता है हमारे पिताजी मुझे गणित कैसे पढ़ाते थे? वो कहते थे अगर एक गाय एक दिन में एक लीटर दूध देगी तो पंद्रह दिन में कितना देगी। ऐसे मुझसे दिन भर के सवाल पूछे जाते थे, जो हमारी गतिविधि होती थी। और मुझे कैलकुलेशन करते करते आज इतना स्ट्रांग हो गया है कि मैं पूरी गणित बिना किताब के पढ़ाता हूँ। आप कहेंगे सर आप तो EVS पढ़ाते हैं, सर आप तो जीएस के टीचर हैं, आप गणित। जी हाँ, मैं गणित बिना किताब के पूरी मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ, सवाल भी बनाकर बोलता हूँ। इसके लिए मुझे बचपन में वो कराया गया गतिविधि मुझे आज भी याद है। अगर एक गाय एक दिन में एक लीटर दूध देती है, सोलह रुपया लीटर है, और मैं एक पाव प्रतिदिन लेता हूँ, पंद्रह दिन का कितना पैसा होगा, ये कैसे? ये मैंने बचपन में जब हम लोग सोते थे पापा के पास, ऐसे प्रश्न प्रतिदिन पूछा जाता था और एक प्रश्न के जवाब पर एक टॉफी मिलती थी। तो धीरे धीरे करके हम लोगों ने क्या किया, कैलकुलेशन को स्ट्रॉन्ग कर लिया। आज छोटी छोटी कैलकुलेशन आती है, तुरंत कर लेते हैं और गणित से डर खत्म हो गया। तो इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, वह ए इसका राइट आंसर है, ए इसका सही होगा। ठीक, यहाँ पे याद रखिएगा, अधिक से अधिक अभ्यास कराना नहीं है, क्योंकि पहले हमें आगमन शिक्षण विधि का प्रयोग करना है। किसका? आगमन शिक्षण विधि का प्रयोग करना है। और गणित के लिए हमेशा हमें मूर्त वस्तुएं, हमेशा मूर्त वस्तुओं को ध्यान में देना है, मूर्त वस्तुओं से ज्ञान सिखाना है। वस्तु हटा लेंगे और गणित का ज्ञान शेष बचेगा। इसलिए यहाँ पर जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो याद रखिएगा कि कक्षा में क्रियाशील गतिविधि का आयोजन करके गणित में गणना करने संबंधित कौशल को बढ़ाया जा सकता है। ठीक, और यहाँ पे संकल्पना प्रक्रिया स्पष्ट करने के बाद बच्चा अगर स्पष्ट नहीं कर पाएगा, अगर कोई मंदबुद्धि बच्चा होगा, जैसे मैं इसको इरेज कर रहा हूं, मैं इरेज कर रहा हूं, अगर कोई बेचारा मंदबुद्धि का बालक है, जैसे अगर कोई संकल्पना परिकल्पना स्पष्ट नहीं कर पा रहा है, क्या वो गणित कौशल स्ट्रांग नहीं कर पाएगा? जी नहीं, उसका राइट है, वो करेगा। कैसे? हम उसे बार बार क्या करेंगे, अब कक्षा में अभ्यास के लिए क्रियाशील गतिविधि देंगे। कैसे देंगे? राम तुम्हारे पास दो आम है, श्याम के पास दो आम है, कितना हो गया? कहेगा सर चार आम। अच्छा ये बताओ, मेरे पास दो पेंसिल है और मैंने एक पेंसिल मोहन से ले लिया, कितनी पेंसिल हुई? कहेगा सर तीन पेंसिल। हम इस प्रकार से गतिविधि का आयोजन करके कक्षा में गणित गणना में उसके कौशल को बढ़ा सकते हैं। इसलिए दिए गए प्रश्न का उत्तर ए इसका राइट आंसर होगा। जिसके मन में जरा सा भी डाउट रहा हो, मैं उम्मीद करता हूं वह डाउट पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट, कोई प्रश्न हो, कमेंट कर सकते हैं। आर्टिकल 19 के तहत आपका भी ये राइट है, आप अपने, मैं आपसे प्रश्न पूछ सकता हूं, आप भी पूछ सकते हैं। मैं आपको संतुष्ट करूंगा और साथ ही सिलेक्शन भी दिलाऊंगा, इस बात की गारंटी है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। और आप पढ़े लिखे अध्यापक हैं, मेरी क्लास को पूरा अटेंड किया करिए और एक क्लास लेने के बाद अगर आपको लगे कि मैं पढ़ा रहा हूं उससे आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो पढ़िएगा, वरना क्लास को छोड़ दीजिएगा। ठीक, इसको बचपन में एक और एक कहते हैं। क्या कहते हैं? एक और एक कहते हैं। जैसे हमें बचपन में, जैसे अगर तीन में से दो घटाना होता था, हम एक लिखते थे। तो ये बचपन के बारे में पढ़ा रहा था, मैं ये कक्षा की बात बता रहा था। कुछ लोग कर सर ग्यारह में एक जोड़ेंगे, देखो ग्यारह कहाँ से होगा, बारह होगा। मालिक मैंने ये कौन सी विधि, ये मैंने आगमन विधि का प्रयोग किया। और ये कौन सी शिक्षण विधि है? आगमन शिक्षण विधि। ये मूर्त वस्तुओं को के माध्यम से कैसे गणित शिक्षण किया जाता है। मालिक इतना गलत नहीं है। गुप्ता जी ध्यान दीजिए इस बात को। मैंने यहाँ पे क्या किया, एक दो मैं बोल रहा था, क्या दो में एक जोड़ रहा था। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। ये यहाँ जौनपुर में क्लास चलती है और घर बैठ के पूरे प्रदेश में कहीं से पढ़ सकते हैं। क्लास कैसी लग रही है कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये फेसबुक पेज पे E-Learning with Durgesh, YouTube channel E-Learning with Durgesh पर लाइव है।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, यहां पर देखिएगा, कक्षा तीन के विद्यार्थियों को लंबाई की विभिन्न इकाइयां पढ़ाने के लिए शिक्षक, माने आप, आप शिक्षक हैं, सामग्री कक्षा में लेकर जाएगा। यूट्यूब पर डेली क्लास चलती है लर्निंग विद दुर्गेश पर, सभी लोग फटाफट बताएं। डेली क्लास के लिए देखिए साढ़े पांच बजे से जूनियर की साइंस और मैथ की सीरीज, इंग्लिश की, और फिर सात बजे से मेरी क्लास चलती है जहां पे पर्यावरण शिक्षण, गणित शिक्षण, हिंदी शिक्षण, फिर साढ़े आठ बजे से cdp शिक्षण, ठीक है, फिर साढ़े नौ बजे से जीएस, फिर साढ़े दस बजे से संस्कृत, साढ़े दस बजे से फिर संस्कृत, ठीक है। ये रूटीन है आपका, ये टेलीग्राम पे लिंक मिलेगी। यहां पर आपको बताना है इस प्रश्न का उपयुक्त विकल्प क्या होगा। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। देखिए सवाल का जवाब दिया करिए यार, सभी लोग दिया करिए। देखिए कुछ लोग आएंगे तुरंत चले जाएंगे, लेकिन कुछ लोग को ये नहीं, जब तक वो रुकेंगे नहीं। देखिए व्यक्ति की पहचान उसके व्यक्तित्व से होती है, उसके पहनावे से नहीं। अब उसे देखकर दो मिनट के क्लास में मेरा एनालिसिस नहीं कर सकते मैं कैसा पढ़ाता हूं। आपको उसके लिए कम से कम एक क्लास को तो पूरा पढ़ना ही पड़ेगा। देखिए कक्षा तीन के विद्यार्थियों को लंबाई की विभिन्न इकाई पढ़ाने के लिए शिक्षक निम्नलिखित सामग्री कक्षा में लेकर जाएगा। क्या क्या? विभिन्न इकाइयों वाले रूलर। देखिए इकाई वाले रूलर पहले नहीं ले जाएगा, पहले वो बताएगा कौन लंबा है, राम की श्याम की सीमा की सीता, ऐसे बताएगा। और नापने वाली पट्टी जो वास्तुकार द्वारा प्रयोग में लाई जाती है, भैया उसको पैमाना नहीं पढ़ाना है पहले। पहले अगर बताइए कक्षा तीन के बच्चों को पैमाना पढ़ा देंगे, पैमाना में एकदम नाप वाला तो भगने लगेगा। हमें कौन से टेप का यूज करना है जो बच्चा रोज देखता है, बच्चा कौन सा टेप रोज देखता है, कमेंट करके बताइएगा। हमें ऐसा टेप का यूज करना है जो बच्चा प्रतिदिन देखता है, ठीक है। देखिए यहां पे क्या होगा बताइए, आइए हम आगे बढ़ते। देखिए मैं सभी को स्पष्ट करूंगा। अब देखिए यहां पर देखिए नापने वाली टेप जिसके एक तरफ सेंटीमीटर दूसरी तरफ मीटर हो, फिर विभिन्न इकाइयों का समय चार्ट, सेंटीमीटर वाला कर। अब चारों विकल्प को देखने के बाद यह लग गया कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ए इसका सही है। क्यों, हमें कब पता चला? जब हमने चारों को पढ़ा। कैसे, आइए एक एक करके देखते हैं। देखिए कक्षा तीन का जो बालक होगा वो लंबाई की विभिन्न इकाई जैसे फुट, मीटर आदि के जानकारी के लिए सबसे उपयुक्त जो सामग्री होगी वो क्या होगी, मीटरी छड़, वास्तुकार द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली, फट्टा, माने ऐसी छड़ जो बच्चा अपने आसपास देखता हो। मतलब यहां पर सेंटीमीटर जो एक तरफ मीटर में हो, बच्चा वो कहां से जानेगा मीटर सेंटीमीटर। फिर विभिन्न इकाइयों का संबंध चार्ट जैसे milli centi decigram deca hecto kilogram, milli centi decimetre deca hecto kilometre, milli centi decigram deca hecto kilogram. बेचारा कहां से रट्टा मारेगा, वो तो हम रट्टा मार रहे हैं ना। सेंटीमीटर रूलर ये भी नहीं होगा। तो मैंने आपको ये बताया कि प्रश्न को देखने के बाद, प्रश्न को देखने के बाद आपको समझना पड़ेगा।
हम गलत करवाए नहीं, हम आपको समझाना चाह रहे थे। मेरा उद्देश्य आपको समझाना था। परीक्षा में आप ऐसी गलतियां ना करिएगा, तथ्य को समझिएगा, तभी आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर होगा। मैं घुमा दे रहा हूं, लेकिन आप अपने विकल्प पे अडिग रहा करिए। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। कोई दिक्कत? मुझे लग रहा है कि आप लोग शेयर नहीं करना चाह रहे हैं। अगला प्रश्न आपके बीच है कि कक्षा तीन के विद्यार्थियों को संख्या पद्धति पढ़ाने का उद्देश्य क्या है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। कक्षा को ध्यान दीजिएगा, कक्षा तीन की बात कर रहा है, उसमें कुछ हम जैसे मंदबुद्धि बालक भी होंगे। सभी लोग फटाफट कमेंट करिए। क्लास अगर आपको जरूर बेहतर लगे तो शेयर जरूर करिएगा। भैया मंदबुद्धि बालक हैं और आप लोग तो भैया विद्या माई कसम है, वीडियो को सभी लोग शेयर करिएगा, जितने लोग लाइव देख रहे हैं सभी लोग, इतना काम हमारे लिए मेहनत करिएगा। और प्रैक्टिस सेट जल्दी लेनी भी दुर्गेश पर आपको उपलब्ध होगी, आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर कक्षा तीन के विद्यार्थियों को संख्या पद्धति पढ़ाने का उद्देश्य क्या है, तो ज्यादातर लोगों ने इसका उत्तर डी बताया है। ठीक है भैया, तो अगर आपने डी बता दिया है तो भैया उनके कौशल में प्रवीणता लाना, बच्चे को तेज नहीं बनाना है, बच्चे को सिखाना है। हम आपको पास कराने का ठेका ले रहे हैं, हम आपको तेज बनाने का ठेका नहीं ले रहे हैं। तो वही काम, जो काम एनसीएफ 2005 कहता है वही मैं आपके लिए फॉलो करता हूं। जैसे मुझे प्रशिक्षण मिला है आपको पढ़ाने के लिए, मैं वैसे ही पढ़ाता हूं। मतलब यहां पर बच्चों को याद नहीं करवाना है, मुझे आपको सिलेक्शन दिलाना है। आपको मार्क्स से मतलब नहीं, सिलेक्शन से मतलब है। अब यहाँ पे बड़ी संख्या को पढ़ने में ये भी नहीं है भैया, हम तो मंदबुद्धि बालक हैं, छह अंकों करना ये भी मंद। अब हमको संख्या, सैकड़ा, इकाई, दहाई, सैकड़ा के समूह में देखना, स्थानीय मान के सार्थकता के बारे में बताना, तो ये जैसे यहाँ पर बना देना, यहाँ पे इकाई, दहाई, सैकड़ा, ठीक है, यहाँ पर एक बिंदु, यहाँ पे दो बिंदु, यहाँ पर एक बिंदु, यहाँ पे तीन, इसका मतलब तीन एक दो एक, इसका मतलब इकतीस सौ इक्कीस। ये क्या हो गया? स्थानीय मान की अवधारणा हो गई। आप कहेंगे सर ये तो आपने छोटा सा डायग्राम बनाया, क्या बना दिया? मैंने यहाँ पे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार का मैंने डायग्राम क्रिएट कर दिया और यह हो गया स्थानीय मान की समझ। यह भी सीटेट का पूछा प्रश्न है, ये मैंने डायग्राम बनाया ना, ये सीटेट में पूछा जा चुका है। जी हाँ, मैं जितनी बातें कहता हूँ क्लास में, जितनी बातें आप सुनते हैं, सबका संबंध सीटेट और केबीएस के इंटरव्यू से है। अगर आप केबीएस की तैयारी में, अगर सीटेट के बाद केबीएस देना चाहते हैं तो भैया मेरी क्लास अगर आप पढ़े हैं तो इंटरव्यू में दौड़ते हुए जाइएगा और आपका सिलेक्शन दौड़ा कर होगा। क्यों? क्योंकि सी केबीएस के इंटरव्यू में आपकी शिक्षण ही सबसे ज्यादा मायने रखती है, आपका शिक्षण कौशल कैसा है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला है सबसे उपयुक्त व्यूह रचना जिसका प्रयोग धनराशि के योग की कुशलता को आत्मसात करने के लिए, समझने के लिए किया जाता जा सकता है। तो भैया जितने लोग लाइव हैं सभी लोग कमेंट करें, जवाब भी दें, वीडियो को शेयर जरूर करें। मतलब कैसे हम बताएं, कैसे बताइए, एकदम हलवा है, दिमाग लगा के जवाब मत दीजिएगा, बच्चों की तरह सोचिएगा कि बच्चा कैसे सोचेगा आपकी कक्षा में। अगर आप बच्चों की तरह सोच लेते हैं इसका मतलब आप प्रश्न को हल कर पाते हैं। क्लियर हुआ आपका कॉन्सेप्ट भैया? मालिक वीडियो को शेयर तो कर दीजिए, पैसा नहीं लगेगा। दस लोग को बताइए E-Learning With Durgesh पे क्लास पढ़ने के लिए, अगर आपको बेहतर लगे तब। अगर इससे बेहतर कोई शिक्षण आपको पढ़ाकर आपकी परीक्षा में स्कोर करा दे, चैनल को छोड़ दीजिएगा। आइए हम देखते हैं, कुछ लोग कहते हैं प्रतिरूपों का प्रयोग करके। जैसे प्रतिरूप का प्रयोग करके, प्रतिरूप का मतलब क्या है, कोई भी डायग्राम, कोई चित्र देखकर बताना। फिर सूचना और तकनीकी संप्रेषण का प्रयोग, ये भी गलत है। यहाँ पे बहुत सारे सवाल हल करना। जैसे मैं एक छोटा सा प्रश्न पूछूं, ठीक है, ठीक है, तो यहां पर मैं एक छोटा सवाल आपसे पूछूंगा कि जब हम गणित की कक्षा में बच्चों को आप पढ़ाते हैं, ये इंटरव्यू में पूछा गया प्रश्न है, मैं आपसे भी पूछ रहा हूं, जब आप गणित की किताब में बच्चों को पढ़ाते हैं तो चार से पांच अभ्यास होने के बाद एक दक्षता अभ्यास दिया गया होता है, उसका उपयोग क्या होता है? आप गणित के चार से पांच अध्याय पढ़ने के बाद, चार से पांच अध्याय पढ़ने के बाद उसमें एक दक्षता अभ्यास होता है, उसका क्यों होता है, दक्षता अभ्यास क्यों होता है? सभी लोग कमेंट करें। मैं आगे बता रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अब यहां पर क्या होगा, सबसे उपयुक्त व्यूह रचना क्या होगा? जैसे यहां पर कह दिया जाए कि राम के पास सौ रुपया है, श्याम के पास पांच सौ रुपया है, मोहन के पास चार सौ रुपया है। अब ये बताइए, और सोनी के पास तीन सौ रुपया है, शिवानी के पास दो सौ रुपया है। अब कुल लोगों के पास कैसा होगा? तो जो कक्षा में बच्चे होंगे वो क्या करेंगे, तुरंत जोड़ना शुरू कर देंगे या कह देंगे राम, राम, यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा मैं और चेंज कर रहा हूं। जैसे यहाँ पे कह दिया जाए कि राम दो रोटी खाता है, श्याम पांच रोटी खाता है, मोहन आठ रोटी खाता है, सोनी दस रोटी खाती है, शिवानी बीस रोटी खाती है। अगर यहाँ पे क्या है, अब बताइए सब कुल कितने रोटी खाते हैं। अब यहाँ पर हमने बच्चों को क्या कर दिया, उनको एक रोल के रूप में बांट दिया, मतलब उन्हें क्या किया, उनकी भूमिका निर्वाह कर दिया कि ये इनका काम, इनका काम। अब बच्चे इंटरेस्टेड भी होंगे और सबका क्या करेंगे, योग करके बताएंगे। ठीक है, ठीक, क्लियर हुआ सभी का? कोई पूछ रहा है क्लास चलाने का पहला डे हुआ, आ, जो लोग लाइव देख रहे हो जरा बता दें, मेरी बाईस सौ वीडियो पड़ी है चैनल पे, कोई पहला दिन बताइए, आप लोग जवाब दे दिया करिए, छोटे मोटे सवालों के जवाब आप लोग दे दिया करिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो दिया गया प्रश्न है उसका सबसे सही उत्तर क्या होगा? अगर मैं पूछूं इस कक्षा में सबसे ज्यादा रोटी कौन खाता है, बताइए फटाफट, सबसे कम रोटी कौन खाता है?
कौन दूसरे स्थान पर है जो सबसे ज्यादा रोटी खाता है? तो आप कहेंगे सबसे ज्यादा रोटी शिवानी खाती है, सबसे कम राम खाता है, उसके बाद सबसे दूसरे स्थान पर सोनी खाती है, सबसे कम दूसरा कौन खाता है, श्याम खाता है। तो ऐसे कर कर आप क्या कर सकते हैं, प्रश्नों के जवाब दे सकते हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। एक छोटा सा प्रश्न आपके सामने आपको दिखाई दे रहा होगा, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर है कि एक शिक्षक आधार 10 और स्थानीय मान की संकल्पना का विकास करते समय कक्षा में निम्नलिखित पहेली का प्रयोग करता है। मैं 8 दहाइयों और 4 इकाइयों से कम हूं। इस गतिविधि का उद्देश्य क्या है? मैं 8 दहाइयों और 4 इकाइयों से कम हूं, इस गतिविधि का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग इस प्रश्न का जवाब देंगे। सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके जवाब देंगे। देखिए अगर आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करेंगे, लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे, तो हम लंबी क्लास नहीं ले पाएंगे। मेरा गला दर्द होने लगता है चिल्लाते चिल्लाते, लेकिन आप लोग संख्या बल नहीं दे सकते। चलिए सभी लोग वीडियो को जवाब दीजिए। देखिए यहाँ पे सबसे ज्यादा लोग डी बता रहे हैं, आ, पेपर डी और चौथा। अच्छा ठीक है, आइए मैं देखता हूँ एक एक करके। कह रहा है कि पहला तो कह रहा है कि कक्षा में कुछ मजा करना, यहाँ पर एक रास्ता को तोड़ना, ये तो गलत हो गया। फिर कह रहा है कुछ लोग डी कह रहे हैं, मैं जो जो बता रहा हूं उनका, विद्यार्थियों को दहाई और इकाई की संकल्पना से परिचित कराना, हाँ ये भी तो सही लग रहा है। अब कह रहा है योगात्मक आकलन करना, ऐसा कोई यहाँ पे जिक्र नहीं है। अब यहाँ पे दो विकल्प मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आधार 10 और स्थानीय मान की संकल्पना को दृढ़ करना। अब जैसे यहाँ पर है कि 10 इकाइयां और 4 इकाइयों से कम हो, माने 8 दहाइयों और 4 इकाइयों से कम हो, और 10 के स्थानीय मान की संकल्पना का विकास करते समय वो 8 दहाइयों, माने 8 में कितना 10 है तो गुणे ये 10 करेंगे, माने 10 कितनी बार है, 8 बार है। माने ऐसे प्रश्न के लिए बच्चों को इकाई दहाई की संकल्पना नहीं है। ठीक है, यहां पर क्या होगा, इसका उत्तर दूसरा सबसे सही होगा। ठीक, तो यहां पर याद रखिएगा 10 और स्थानीय मान की संकल्पना दृढ़ करना, माने अगर आधार 10 है तो उसकी जो संकल्पना है उसको कैसे किया जाए। यहां पर इकाई और दहाई नहीं, क्योंकि यहां पर देखिए स्थानीय मान की बात का है। प्रश्न को एक बार गौर से देखिए, प्रश्न में पहले ही स्थानीय मान की बात कह दिया है। ठीक, प्रश्न में पहले ही स्थानीय मान की बात कह दिया है।
क्लियर? इसलिए इस प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए, प्रश्न में क्या कहा है, स्थानीय मान की संकल्पना की बात कर रहा है। बात को समझिए, प्रश्न को ध्यान से समझिए। क्लियर हुआ? बताइए। क्लास खत्म होने के बाद बाकी के फालतू प्रश्न पूछिएगा। अभी केवल गणित शिक्षण, पर्यावरण शिक्षण, हिंदी शिक्षण के अलावा कोई भी प्रश्न हजार बार टाइप करेंगे आपको जवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि क्लास पढ़ाते समय हम किसी भी बाहरी चीजों का जिक्र नहीं करते क्लास में। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, बी या दूसरा सही होगा, इसलिए यहां पे ये गलत होगा। अगला प्रश्न आपके सामने शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। यहां पर योग व्यकलन पर आधारित, व्यकलन का मतलब घटाना होता है, लिख लीजिएगा, कुछ लोग नहीं जानते होंगे, एक नई शब्दावली मिली होगी, घटाना। योग और व्यकलन पर आधारित शब्दों में दिए गए सवालों को हल करने के लिए विद्यार्थियों की दक्षता का आकलन करने के लिए आकलन के शीर्षक क्या है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें और जवाब दें। सभी क्लास की जो टाइमिंग है वो सबसे पहले आपको टेलीग्राम पे दी जाती है, जहां पर आपको Durgesh Sir सर्च करना होगा बिना स्पेस के। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां से जुड़ जाइए या अबाउट में जाकर वीडियो के वहां से जुड़ सकते हैं। यह वीडियो हमारे Facebook page E-Learning with Durgesh, YouTube channel E-Learning with Durgesh पर लाइव चल रही है। ठीक, दूसरी बात, ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप कर कर घर बैठे आप सीटेट की नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, शिक्षक भर्ती के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। केवीएस की जल्दी क्लास आपके लिए भी शुरू होने वाली है सीटेट के बाद। तो यहाँ पर आप लोग फटाफट सवाल का जवाब दीजिए, क्या होगा? ठीक है, जवाब जरूर दिया करिए। ठीक, खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह किसी ने पूछा है, भैया ये शिक्षण है, पर्यावरण शिक्षण है। सभी लोग फटाफट बताइए क्या होगा, ये जल्दी से कमेंट करिए, आप लोग जवाब दीजिए। यार आप लोग प्रश्न का जवाब नहीं देते, आप गलत। देखिए सभी लोग डी डी बता रहे हैं, और लोग बताइए, सभी लोग बताइए, बताइए बताइए, एक दिशा होता है, बहुत दिशा होता है, बताइए सभी लोग। प्रश्न किसी का आया है, बताइए सभी लोग। किसी ने पूछा है कि खाद्य जाल में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है कैसा होता है, बताइए। चलिए उनका जवाब देते रहिए और मैं भी बता रहा हूं। चलिए ठीक है, फटाफट।
देखिए यहाँ पर क्या होगा कि सवाल का बोधन, निष्पादित की गणितीय रूप में संक्रिया, पहचाना समस्या का गणितीय रूप में निरूपण, सवाल का समाधान और प्रस्तुतिकरण करना। मतलब जितने लोगों ने दिए गए प्रश्न का उत्तर चौथा बताया था उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही हैं। माने जितने लोगों ने बताया उन सभी के जवाब क्या है, पूरी तरह से सही हैं। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ रहा हूं। छोटा सा प्रश्न है आपके सामने, शायद उम्मीद करते हैं ये आज आपका यहाँ पर एक ग्रिड दिया गया है, शायद आपको ग्रिड दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर एक ग्रिड दिया गया है। अब इस ग्रिड को पहले ध्यान से देख लीजिएगा। सभी लोग फटाफट पहले कमेंट भी क्या करिए और जवाब भी दिया करिए। बताइए सभी लोग फटाफट बताइए। देखिए विभिन्न दिशाओं में होता है, क्या होता है, विभिन्न दिशाओं में होता है। चलिए मैं अभी आगे बता रहा हूँ, एक दिशी बहुदिशी में मैं अंतर डायग्राम बना के क्लियर कर दे रहा हूँ। पहले यहाँ पे दिए गए प्रश्न का उत्तर बताइए, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट, कि यहाँ पर एक पद्धति दी गई है जीरो दशमलव तीन गुणे जीरो दशमलव तीन दो, जीरो दशमलव, जीरो दशमलव दो गुणे जीरो दशमलव तीन बराबर जीरो दशमलव जीरो छः। इस पद्धति द्वारा जो सुश्री रीना है, सुश्री माने रीना जो है वो क्या बताना चाहती हैं, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। देखिए प्रक्रमशील ज्ञान पर सबसे ज्यादा बल दे रही है और संकलनात्मक ज्ञान पर कम। समस्या समाधान कौशल के विकास पर बल दे रही है, सीखने के परंपरागत उपागम का प्रयोग कर रही है, संकल्पनात्मक ज्ञान और समस्या समाधान पर ज़्यादा बल दे रही है तथा प्रक्रमशील ज्ञान पर कम। देखिए यहाँ पर अगर हम प्रश्न को ध्यान से देखें तो जो यहाँ पर रीना ने दशमलव के गुणन संकल्पना का शिक्षण करने के लिए ग्रिड गतिविधि का प्रयोग है उसका एक नमूना दिया गया है। और इस नमूना में यहाँ पर देखिएगा इनका गुणा जब इनसे किया गया तो यहाँ पर यह प्राप्त हो गया। और जब ये प्राप्त हुआ तो जो रीना है, सुश्री रीना जो है, वो अपनाई गई जो पद्धति से संकल्पनात्मक ज्ञान और समस्या समाधान पर बल दे रही है। माने यहाँ पे क्या होगा, समस्या भी आ रही है, उसका समाधान भी हो रहा है, माने संकल्पनात्मक ज्ञान और समस्या समाधान पर बल दे रही है। लेकिन जो प्रक्रमशील ज्ञान है पर कम, क्योंकि यहाँ पे जो प्रक्रम जो प्रक्रम है लगाने का, हल करने का जो तरीका है यहाँ पर, उस पर कम दे रही है। और यहाँ पे सामान्य विधि का प्रयोग नहीं किया जा रहा, यहाँ पे कोई सामान्य विधि नहीं है, ठीक, जो सामान्य विधि नहीं है, इसलिए अब आपको बताना है कि दिए गए प्रश्न का सबसे उपयुक्त विकल्प क्या होगा। तो यहाँ पर आपने देखा इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वह ए इसका राइट आंसर होगा। माने जितने लोगों ने इस प्रश्न का जवाब ए बताया है उन लोग का जवाब ए सही है। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल दो होता है, ठीक है, एक खाद्य श्रृंखला होता है और एक खाद्य जाल होता है, दोनों में अलग अलग होते हैं। ठीक, चलिए मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। बस आखिरी प्रश्न है, ठीक, आखिरी प्रश्न के बाद, क्योंकि आज इसके बाद ज्यादा लंबी क्लासें नहीं लेंगे हम, इसके बाद सीडीपी क्लास है। यहां पर ध्यान दीजिएगा कि एक भिन्नों के योग, भिन्नों का योग संकल्पना को पाठ पर योजना बनाते समय शिक्षक पट्टी मोड़ने वाली गतिविधि का प्रयोग करता है। शिक्षक क्या करता है, पट्टी मोड़ने वाली गतिविधि का प्रयोग करता है। देखिए यहाँ पे प्रश्न आपको पूरा दिख रहा है ना, पट्टी मोड़ने वाली गतिविधि का प्रयोग करता है। तो ये कौन सी गतिविधि है बताइए, ये कौन सी विधि है? भिन्न के योग संकल्पना के पाठ पर योजना बनाते समय शिक्षक पट्टी मोड़ने वाली गतिविधि का प्रयोग कर रहा है। आज इसके लिए आखिरी प्रश्न पढ़ाएंगे, क्योंकि हिंदी शिक्षण आज भी नहीं पढ़ाएंगे, क्योंकि अगली क्लास आपकी कुछ मिनट के बाद है। ये क्लास मेरी इतनी लंबी हो जाती है कि हम अगली क्लास को पढ़ाने का समय नहीं ले पाते हैं, इसलिए आज भी आपका हिंदी शिक्षण छूट जाएगा। ठीक है, सभी लोग फटाफट कमेंट करें, कमेंट करके जवाब दें। और देखिए सभी लोग टेलीग्राम पे Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहें। मैं प्रैक्टिस सेट की सीरीज से न कराकर मैं आपको NCERT का हल देता हूं। मतलब जो मैंने NCERT में या जब मेरा स्वयं का ज्ञान है, जो शिक्षण के लिए, जो अध्यापक के लिए आप मुझे पढ़ते हैं, उसके आधार पर मैं आपको पढ़ाता हूं। तो भैया उस तरह अगर आपको पढ़ना है, E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहिएगा। ऑनलाइन क्लास के लिए 6306344367 पर NCERT क्लास की नोट्स घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं और पेड क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जैसा भी आप चाहें। यहाँ पर देखिए मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ। देखिए शिक्षक द्वारा जो अपनाई गई विधि है, ये विषय वस्तु के पहले गतिविधि है, जो हमारी विषय वस्तु है उसके पहले की ये गतिविधि है। कैसे? विषय वस्तु की पहले की ये गतिविधि है। गतिविधि कहाँ से? विषय वस्तु की पहले है। मतलब आकृति जो हमें दिख रही है वो पट्टी को मोड़ कर भिन्न को समझा रहा है। माने अभी भिन्न पढ़ाया नहीं जा रहा है, अभी पट्टी को मोड़ मोड़ कर पहले एक बड़ी पट्टी लिया, उसको आधा कर दिया, बच्चे से पूछा बच्चा ये क्या दिख रहा है, कहा सर आधा, फिर उसको फिर एक फोल्ड और किया, अब कितना हो गया चौथाई, फिर उसका एक फोल्ड किया तो उसका एक बटा आठ। माने एक अध्यापक क्या कर रहा है, उस पट्टी को फोल्ड करते हुए जा रहा है, और जब फोल्ड कर रहा है तो विषय वस्तु की पहले भी उसने शुरू नहीं किया है। अब यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, वह होगा ए, इसका राइट आंसर होगा, सॉरी ये नहीं होगा, विषय वस्तु की पहले है ना, ये इसका उत्तर चौथा इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे चौथा इसका सही जवाब होगा। ठीक, क्लियर हुआ? यहाँ पर डी इसका राइट आंसर होगा। मतलब पहले बच्चों को ये जैसे ये कह दिए कि बताइए राम कितनी रोटी लाया, एक रोटी निकाला, उसके एक टुकड़ा काट दिया था, कहा कितना हुआ, कहेंगे सर एक बटा दो, आधा आधा हो गया, एक में दो हुआ। फिर क्या करेंगे, यहाँ से फिर काट दिया, कहा सर अब कितना हुआ, कहेंगे सर एक में चार टुकड़ा हुआ। फिर क्या करेंगे, इसको यहाँ से और काट देंगे, कहेंगे अब कितना हुआ, कहेंगे सर एक में आठ हुआ। तो अभी क्या हुआ, अभी भिन्न पढ़ाने की पाठ योजना बनाने की जो विधि है वो विषय वस्तु के पहले है। अब बच्चा क्या होगा, धीरे धीरे समझना शुरू किया कि पहले एक था, फिर उसको आधा किया, मतलब एक में दो किया, एक में चार किया, एक में आठ किया। ऐसे क्या होगा, बच्चा धीरे धीरे करके क्रमशः आगे की तरफ सीखता चला जाएगा। ठीक है, तो सभी लोग फटाफट कमेंट करें, कमेंट करने के बाद जवाब दें क्या क्लास आपको समझ में आई। इसके बाद सीडीपी की क्लास होगी, तो सभी लोग जुड़े रहिएगा। टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में है, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहिएगा। ठीक है, आज की क्लास यहाँ पे खत्म करते हैं क्योंकि इसके कुछ मिनट के बाद अगली क्लास है, और इसलिए आप स्क्रीनशॉट इसकी क्लिक कर लें, हो सकता है आपके काम आ जाए, क्योंकि अच्छे क्वेश्चन और भी था क्या। चलिए आ, कल एक क्वेश्चन मैं और करा देता हूँ, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। कह रहे हैं कक्षा चार के विद्यार्थियों को यह समझाने के लिए कि शेष हमेशा विभाजक से कम होता है, उचित उपागम क्या होगा। सभी लोग फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। और इस प्रश्न का उत्तर अब हम लोग आगे बढ़ेंगे क्योंकि अगली क्लास को सेट करने में थोड़ा समय लगता है, मेरे लेट करने की वजह से अगली क्लास भी विलंब हो जाएगी। इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए। बस बहुत बहुत धन्यवाद। इस क्लास के उत्तर, प्रश्न का उत्तर हम अगले क्लास में आपको देंगे। यहाँ पर इसका उत्तर तीसरा होगा, क्यों होगा वो हम आगे बताएंगे। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। यूपी टेट के लिए नहीं है, केवल केवल सीटेट केवीएस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं उसके लिए है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली क्लास के लिए, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, चलते हैं तब, बाय बाय। फिर मिलते हैं अगली क्लास में। जुड़े रहिएगा टेलीग्राम पे बिना स्पेस के दुर्गेश सर्च करके लेने भी दुर्गेश। हाँ, एमपी टेट के लिए भी महत्वपूर्ण है ये, ठीक है, क्योंकि वहां पे पंद्रह नंबर की पेडागोगी की जो है सीरीज वो है।
चलिए एकता जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मनीष जी धन जय हिंद।
देखा जाए कि ठंड आ रहे हैं डीपी लगा।
ठीक है, चलते हैं तब जी, जय हिंद, जय भारत।
ज़्यादा नीचे डीपी लगा।